और हम अब DOZER स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ठीक है, तो फिगर में आपको दिख रहा है DOZER, ठीक है, इसका पार्ट्स देखते हैं। डायग्राम कहाँ गया इसका? हम्म, ये देखिए, ठीक है, तो ये ऑपरेटर का केबिन है, ठीक है, ये ऑपरेटर का केबिन है, यहाँ ऑपरेटर बैठेगा आराम से और DOZER को ऑपरेट, ऑपरेट करेगा, ठीक है। ये ब्लेड हो गया, ठीक है, ये हमारा DOZER का ब्लेड है, ये क्या काम करेगा, पुशिंग करेगा, ठीक है। ब्लेड इसका बहुत टाइप्स का होता है, ठीक है, root rake, root rake blade हो गया, ठीक है। नेक्स्ट हो जाता है एस ब्लेड, स्ट्रेट ब्लेड, और उसके बाद यूनिवर्सल ब्लेड, आपको जो अभी बताया रूट रूट रेक ब्लेड, ठीक है, सबका ही अलग अलग काम होगा। ये एस ब्लेड, ये you blade, और एक कौन सा होता है, S blade, U blade, root rake blade, tilt blade, tilt, tilt blade, ठीक है, टिल्ट ब्लेड, ठीक है। तो मेनली ये चार तरह के होता है, एक एंगल, एंगल ब्लेड भी होता है, टिल्ट जैसा ही रहता है, ठीक है। तो ये, ये चारों ब्लेड होते हैं और सबका अलग अलग काम है, ठीक है। उन सबको आपको बारे, उन सब के बारे में आपको अच्छे तरीके से बताया जाएगा, ठीक है। तो ब्लेड, इतने सारे ब्लेड हो गए हैं, मेनली यही सब होते हैं, ठीक है। वो अलग अलग लोग नाम रख दे तो उसका अलग बात है। ये मेनली आपको इसी तरह का ब्लेड देखने को मिलेगा, ठीक है। चार तरह का ब्लेड है, एंगल ब्लेड भी है लेकिन वो टिल्ट, टिल्ट जैसा ही है, ठीक है। तो ब्लेड के बारे में आपने, आपने जाना, ब्लेड का काम इसका मेनली क्या होता है, इसका ब्लेड का काम होता है पुशिंग करना, ठीक है, पुश करता है, ठीक है। और कहीं और, और कभी कभी क्या होता है उससे हम लोग कटिंग भी कर लेते हैं, ठीक है। कटिंग मतलब कि जो टॉप सॉइल होता है, टॉप सॉइल में ब्लेड इसका आराम से घुस जाता है और उसके बाद फिर उसे वहाँ से रिमूव कर देते हैं, ठीक है, पुश करके। चलिए ये हमने जान लिया। और ये क्या, ये लिफ्टिंग सिलेंडर्स है, दो सिलेंडर है यहाँ लिफ्टिंग, ये ब्लेड को उठाएँगे, ठीक है, इसका और फोर्स, फोर्स लगा के पुशअप करेंगे। ये साइड में आर्म है, ठीक है। ये, ये हाइड्रोलिक नेचर का अगर नहीं है तो, तो स्ट्रेट DOZER हो गया। ये अगर हाइड्रोलिक नेचर का अगर है तो ये फिर टिल्ट करना शुरू कर देगा ब्लेड को, है ना, अच्छा एंगल पर घुमा सकता है, ठीक है, ऐसे करके टिल्ट कर देगा ब्लेड को, ठीक है। ये एक, ये एक एंगल पर टिल्ट हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, एक एंगल पर टिल्ट हो जाएगा, ठीक है। तो, तो ये, ये, ये अगर नॉर्मल है, आर्म अगर नॉर्मल है, इसमें हाइड्रोलिक नहीं है तो, तो स्ट्रेट, स्ट्रेट ब्लेड DOZER हो गया, ठीक है। उसमें अगर आप आर्म दे दीजिए, उसमें आप सिलेंडर दे दीजिए तो वो एंगल ब्लेड बन जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट ये क्रॉलर माउंटेड के बारे में तो सब कुछ ही जानते हैं, ठीक है। हाइड्रोलिक मोटर्स होता है जिसके वजह से वो क्रॉलिंग करता है, ठीक है। वेरी वेरी सेकंड LECTURE में बताया गया था ये आपको, ठीक है, सेकंड LECTURE में बताया गया था आपको हाइड्रोलिक मोटर्स के बारे में और इसके क्या क्या पार्ट्स है। यहाँ पर एक ड्राइविंग मोटर, ये हमारा ड्राइविंग नेचर का ठीक है, इस ये ड्राइविंग स्प्रोकेट है और यहाँ पे हमारा हाइड्रोलिक मोटर रहेगा, ठीक है। एक, एक स्प्रोकेट यहाँ भी है, लेकिन ये ड्रिवन नेचर का है, ये इसको हम क्या बोल देते हैं, इसको हम आइडलर बोल देते हैं, ठीक है, इसे हम क्या बोलते हैं, आइडलर। तो सारे ही चीज़ों को हमने अच्छी तरीके से देखा है, ठीक है। बाकी इंजन आपका है, ये एग्जॉस्ट, ये एग्जॉस्ट पाइप है, ठीक है, ठीक है। तो इसके बारे में हमने अच्छी तरीके से जाना, DOZER के बारे में, ठीक है। और आगे के स्लाइड्स में देख के अच्छी तरीके से जान जाएँगे इसके बारे में। ये देखिए, ये ब्लेड का अलग-अलग ब्लेड होता है DOZER का। <clears throat> ये you blade, इसे क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल ब्लेड, यूनिवर्सल ब्लेड। ये क्वेश्चन में आता है कि कौन सा ब्लेड है जो कि कटिंग नहीं कर सकता है, ठीक है, ये सिर्फ पुशिंग कर सकता है, तो you blade ही होता है वो जो कि कटिंग नहीं कर सकता है, ठीक है, कटिंग नहीं कर सकता, डिगिंग नहीं कर सकता, ठीक है। वो, वो क्या करता है, सिंपली पुश करता है, ठीक है। इसका जो ब्लेड का नेचर होता है ये कट नहीं करता है, डिग नहीं करता, ये पुश करने में अच्छा होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस के फॉर्म में भी आपको मिल सकता है, तो ध्यान रखें इसे, ठीक है। नेक्स्ट स्ट्रेट ब्लेड, इस ये तो नॉर्मल सब, ये नॉर्मल ब्लेड है जो कि हम लोग देख लेते हैं जनरली, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि दो लिफ्टिंग सिलेंडर्स होते हैं जो कि पुश करने के काम में आता है, ठीक है। आर्म होते हैं, आर्म में लेकिन कोई भी हाइड्रोलिक नहीं होता, ठीक है। स्ट्रेट, स्ट्रेट ब्लेड है, इससे आप कटिंग कर सकते हैं, ठीक है। जो टॉप सॉइल का रिमूवल आप इससे कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं ब्लेड के बारे में। ये एंगल ब्लेड है, देखिए आपको जैसा कि बताया गया था कि लिफ्टिंग सिलेंडर तो इसमें है ही, प्लस क्या होता है जहाँ आर्म था, आर्म के जगह में यहाँ पर एक हाइड्रोलिक सिलेंडर दे दिया, तो आप इस साइड का हाइड्रोलिक रैम को खोल दीजिएगा ज्यादा तो क्या होगा, ये एक एंगल, एंगल एक बना लेगा, ठीक है, ये एक एंगल बना लेगा, तो ये एंगल पर मूव कर जाता है। मेनली तीस डिग्री तक एंगल ये है ना बनाता है, पच्चीस से तीस डिग्री, ठीक है, इधर से भी और, और, और इधर से भी, तो पच्चीस से तीस डिग्री ये मूव करके मटेरियल को एंगल पर थ्रो, थ्रो कर सकता है, पुश कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ये पावर एंगल टिल्ट है, ठीक है। टिल्ट जनरली ये एंगल ब्लेड से अंतर इस तरह से होता है कि टिल्ट ये वर्टिकल डायरेक्शन में टिल्ट कर सकता है, ठीक है। ये तो ये वो जो वो जो था वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में इधर से इधर मुड़ रहा है, ठीक है। और ये क्या है कि आपका वर्टिकल डायरेक्शन में भी टिल्ट कर सकता है, ठीक है। तो ये टिल्ट वाला DOZER हो गया। और कौन सा DOZER है, ये देखिए, ये है रूट रेक DOZER, ठीक है। ये इसका काम क्या है, ठीक है, इसका काम ये है कि जहां पर मान लीजिए कि वेजिटेशन वगैरह, बुशेस, बुशेस वगैरह, छोटा छोटा ग्रासेस, मतलब छोटा छोटा बुशेस है या फिर ट्रीज ही है, तो उन सबको हटाने के लिए क्या करना होगा, उन सबको हटाने के लिए, अ, ये इसका यूज किया जाता है, ठीक है। ये वाला, ये इस तरह का ब्लेड का इसे बोलते हैं रूट रेक ब्लेड, ठीक है। तो ये क्या करता है, ट्रीज वगैरह जो होते हैं उसको अपरूट कर देता है, ठीक है, उसे, उसे, उसे क्या करता है, अपरूट कर देता है और उसे उखाड़ के फेंक देता है, ठीक है। तो उसके बाद ये यहाँ से अपरूटिंग का काम इधर से हो जाता है और यहाँ से पुशिंग का काम हो जाता है, ठीक है। तो जो बुशेस वगैरह होते हैं, छोटे छोटे बुशेस है और जो ट्रीज वगैरह होते हैं उसको ये आराम से अपरूट कर देता है, ठीक है। आराम से क्या करता है, ये अपरूट कर देता है। वीडियोस, वीडियोस वगैरह आप मारिएगा रूट, रूट रेक DOZER के बारे में, तो वीडियोस वगैरह शायद आ जाएंगे वहाँ यूट्यूब में, तो वहाँ आप आसानी से देख सकते हैं कि जो बहुत बड़ा, बड़ा लैंड होता है जो मतलब खरीद लिया गया है, समझिए फार्म के लिए खरीदा गया, या फिर वहाँ पर कुछ अगर करना ही है, या फिर डंपिंग का साइट ही है, ठीक है, डंपिंग का साइट ही है लेकिन बहुत सारे वहाँ बुशेस ग्रासेस है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या, क्या हम करते हैं, डंपिंग का साइट जो होता है वो, वो हम अच्छा, अच्छा फाउंडेशन का बनाते हैं, नहीं तो फिर क्या होगा, वो स्लाइड डाउन कर जाएंगे। बुशेस वगैरह पर हम डंप नहीं करते हैं, क्योंकि बुशेस वगैरह पर डंप करेंगे तो वो क्या करता है, बुशेस वगैरह एक स्लिपरी लेयर बनाता है जो कि बाद में हो सकता है डंप को स्लाइड डाउन करवा दे। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, जहां भी डंप वगैरह कर, करवाते हैं तो वहां का फाउंडेशन पहले अच्छा कर लेते हैं, ठीक है। वहां से वहां पर फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करते हैं कि टॉप सॉइल वगैरह जो होता है वहां से रिमूव, रिमूव करवा लेते हैं, और हार्ड एंड स्लिपरी रहता है तो वहाँ रिपिंग वगैरह करवा लेते हैं, फॉलोड बाय SCRAPPER वगैरह जो हम आगे की तरफ देखेंगे, ठीक है। तो ट्रीज वगैरह जो कुछ भी होते हैं उसे अगर अपरूट करवाना है तो रूट रेक DOZER का यूज हम लोग करते हैं, ठीक है। Root rake, root rake dozer का यूज करके हम लोग जो ट्रीज वगैरह होते हैं उसको हम लोग अपरूट करवा देते हैं, ठीक है, उखाड़ के फेंकवा देते हैं उसे। तो इसी ये वाला DOZER ब्लेड से वो काम हो जाता है, ठीक है। तो DOZER में ज्यादा करके डिमांड ब्लेड्स का ही है, ब्लेड्स के बारे में आप लोगों ने जान लिया, ठीक है। ब्लेड्स के बारे में आप लोगों ने जान लिया, इस ब्लेड के बारे में, you blade के बारे में, टिल्ट ब्लेड के बारे में, एंगल ब्लेड के बारे में, नेक्स्ट आपका आ गया रूट रेक ब्लेड के बारे में, ठीक है। तो पांच तरह के लगभग ब्लेड के बारे में आप लोगों ने जान लिया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट में आप जाता है आपका क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, क्वेश्चन आ जाता है, क्वेश्चन को देख लेते हैं फटाफट, क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो dozer can work on a gradient as steep as, ठीक है, ये तो जनरलाइज्ड है एकदम, जहां भी देखिए आप वन इन थ्री आपको हर किताब में मिल जाएगा देखने के लिए, ठीक है। Dozer can work on a gradient as steep as one in three, ठीक है। मैक्सिमम, मैक्सिमम ग्रेडियंट जितना पर DOZER काम कर सकता है वो क्या है, वन इन थ्री, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, यहाँ एज स्टीप एज था, ठीक है ना। अब, अब आदमी मैक्सिमम ना खोजे यहाँ पे, यहाँ एज स्टीप एज कितना, कितना से कितना ज्यादा मतलब स्टीप रहेगा तो वो काम कर सकता है, तो यहाँ मैक्सिमम ही हो गया, ठीक है। तो यहाँ वन इन थ्री आप कर सकते हैं। अब लोग कुछ बोलेंगे सर वन इन फाइव में भी कर सकता है, सिक्स में कर सकता है, कर सकता है। ऑप्शन रिपीट क्यों हो गया, सेवन कर दीजिए इसको, ठीक है, तो पूछ रहा है मैक्सिमम पूछ रहा है, मैक्सिमम ग्रेडियंट कितना पे काम कर सकता है एज स्टीप एज आ गया। ठीक है, मैक्सिमम मैक्सिमम ग्रेडियंट की बात की गई थी यहाँ पे, तो वन इन थ्री हमारा आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, नेक्स्ट बोल रहा है comment which of the following is incorrect, कौन सा इनकरेक्ट है, ठीक है, फाइंड आउट करते हैं। तो dozers are use for dosing the dumping material in dumping yard. ठीक है, डोजर्स किस लिए यूज होते हैं, for dosing the dumping material. ठीक है, हमने जब स्पॉइल बैंक पढ़ा था वर्किंग में, तो वहाँ हम लोगों ने देखा था कि DOZER का, DOZER क्या काम कर रहा था कि डंपर्स आ रहे थे, ठीक है, और जहाँ पर डंपिंग करना था वहाँ पर वो अपना बॉडी को उठा रहे थे और मटेरियल जो था डंप मटेरियल उसे डंप कर रहे थे। ठीक है, तो जो वो बर्म से पहले ही डंप कर देते थे, और DOZER का काम क्या होता था कि वो जो बर्म से पहले ही डंप किया गया मटेरियल है उसको डोज करके बर्म तक पहुँचा के थोड़ा स्लाइड डाउन, उसको मतलब कि स्लाइड डाउन करवा देना, उस साइड में ठेल देना, उसको पुश कर देना। ठीक है, तो उसको डोजिंग भी बोलते हैं, पुशिंग को। तो DOZER का काम ही होता है dosing the dumping material in dumping yard. ठीक है, डंपिंग यार्ड में मटेरियल्स को डंप करना। बी में क्या बोल रहा है, dozers are used for making the bench floor smooth. ठीक है, dozers are used for making the bench floor smooth. अब प्रीवियस की क्लास में हम लोगों ने क्या देखा था, प्रीवियस मीन्स ट्रैक लाइन से पहले कौन सा क्लास हो गया था, आज सिक्स था, फिफ्थ, फोर्थ क्लास में। ठीक है, फोर्थ क्लास में क्या हमने देखा था कि dozers are used for making the bench floor smooth. उस समय हम लोगों ने देखा था जब बैकहो का लोडिंग चल रहा था तो वहाँ पर DOZER था। DOZER के बारे में उस समय बताया भी गया था कि क्या कर रहा है, वो फ्लोर को स्मूथ बना रहा था। किस लिए, ताकि हमारा टायर जो डंपर का टायर हो वो वियर और टीयर ना हो। ठीक है, स्पेशली वहाँ हम लोगों ने देखा था, एक्स्ट्रा एक चीज और देखा था कि वो एलुवियम सॉइल का लोडिंग हो रहा था, दैट इज टॉप सॉइल का लोडिंग हो रहा था। टॉप सॉइल कैसा होता है, चिपचिपा होता है, स्टिकी नेचर का होता है। तो जब भी क्या होगा कि वो वहाँ पर डोजर्स वगैरह, डोजर्स बोल रहा हूँ, डंपर वगैरह आएँगे तो क्या हो सकता है उसका चक्का राउंड एंड राउंड घूम सकता है या फिर स्लिप कर सकता है, सही से चल नहीं पाएगा। तो वहाँ हम लोगों ने एक चीज और क्या देखा था कि वहाँ पर सेल का डंपिंग हुआ था। ठीक है, सेल का डंप करके कम से कम रोड वगैरह पर सेल का डंपिंग कर दिया गया और DOZER से क्या करवाया गया, चेनिंग करवाया गया। ठीक है, सेल का जो फ्रेगमेंट्स होता है, बड़ा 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 फ्रेगमेंट्स होगा, तो उसका ऊपर चेन जब चढ़ जाएगा तो क्या होगा, ये इस, इसका जो साइज है वो ग्रेन, ग्रेन जो है साइज इसका छोटा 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 हो जाएगा। ठीक है, छोटा छोटा साइज का हो जाएगा। तो उससे क्या होगा कि आराम से टायर उस पर चल पाएगा विदाउट वियर एंड टीयर। ठीक है, तो वो काम क्या कर रहा था वहाँ पर DOZER चेनिंग कर दे रहा था। वो जो नया मटेरियल आया था सेल टॉप सॉइल में रोड बनाने के लिए वहाँ पर डाल दिया गया था, ताकि वहाँ पर टायर का वियर और टीयर ना हो। और कहीं भी फेस में अगर हम हार्ड रॉक में ही है, सेल में है या फिर सैंडस्टोन में है, तो वहाँ का अगर रोड सही नहीं, उबड़ा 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 खबड़ा है, जैसे कि ब्लास्टिंग हो गया फेस में, ठीक है, फेस में ब्लास्टिंग हुआ तो क्या होगा, सब स्कैटर्ड हो जाएगा मटेरियल सब। तो वो सब जितना भी मटेरियल स्कैटर्ड हो गया सबको जमा कर देगा वो अपना ब्लेड से एक जगह में जमा कर देगा, प्लस जो इधर उधर मटेरियल स्कैटर्ड हुआ सब पर चेनिंग कर देगा, ठीक है, और फेस को स्मूथ बना देगा। तो उससे क्या होगा कि हमारा डंपर अच्छी तरीके से इफिशियंटली काम कर पाएगा और स्पीड भी रहेगा उसमें, तो जल्दी जल्दी ट्रिप होगा। ठीक है, ट्रिप होगा मतलब कि एक, एक बार से यहाँ से लोडिंग करने के बाद अनलोडिंग जल्दी करेगा, फिर जल्दी से आएगा। ठीक है, तो इस तरह में क्या होगा, हमारा ट्रिप बढ़ जाएगा।
ठीक है, तो DOZER का काम आप लोगों ने समझ लिया अच्छी तरीके से कि dozers are used for making the bench floor smooth so as to reduce wear and tear of dumpers tyre. ठीक है, डंपर टायर्स लिखा हुआ, डंपर्स टायर हो जाएगा, एपोस्ट्रोफी एस करके। चलिए ठीक है, उतना ठीक है, डंपर टायर हो गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है C, dozers are used for making the haul road smooth. अब, अब एक चीज देखिए कि हॉल रोड है, ठीक है, हॉल रोड है, हॉल रोड में क्या हुआ कि डंपर जब लोड लेके जा रहा है, ठीक है, डंपर जब लोड लेके जा रहा है तो हो सकता है कि इस, इसमें बड़ा बड़ा बोल्डर वगैरह है वो गिर गया रोड में, इतना बड़ा बोल्डर गिर गया रोड में, ये चला गया यहाँ से, ठीक है, ये यहाँ से चला गया, लेकिन बोल्डर तो रह गया वहीं पे। अब जो दूसरा व्हीकल आएगा, जो, जो दूसरा डंपर आएगा, ठीक है, उसको बहुत प्रॉब्लम होगा कि यहाँ इतना बड़ा बोल्डर गिर गया है, तो DOZER आएगा और इसको क्या करेगा, साइड करके इस साइड में कर देगा या इस साइड में कर देगा, कहीं भी इसको रोड से हटा देगा, ठीक है। तो वो ये काम भी कर सकता है कि dozers are use for making the haul road smooth, कि डोल, अ, DOZER, अ, हॉल रोड को स्मूथ भी बना देगा। कहीं अगर मटेरियल गिर रहा है, टॉप सॉइल वगैरह है, गिर गिर के गिर गिर के क्या हुआ कि यहाँ बहुत ऊँचा ऊँचा हो गया, अनड्यूलेटिंग बन गया, तो उसको अपना ब्लेड से कट, अ, कट करके साइड कर देगा इस सबको, और कुछ अगर मटेरियल वगैरह गिर भी गया तो उन सबको भी हटा देगा, ठीक है। तो स्मूथ भी बना देगा हॉल रोड को, प्लस अगर कुछ अगर गिर जाता है बोल्डर वगैरह तो उसे भी हटा देगा, ठीक है। तो DOZER के बारे में जो उसका काम था उसके बारे में आप लोगों ने अच्छे तरीके से जान लिया कि उसका यूज हम कहाँ कहाँ कर लेते हैं। तो उसका यूज जो होता है हम first of all dump yard में तो करते ही हैं, ठीक है, मस्ट रिक्वायर्ड है वहाँ पे dozing of the dumping material. Second में कहा हमने बोला था कि बेंच में बहुत काम है उसका, ठीक है, कि ब्लास्टिंग के मटेरियल जब स्कैटर्ड, ब्लास्टिंग होने के बाद जब मटेरियल स्कैटर्ड कर जाएगा तो उसको क्या करेगा, वो एक जगह जमा कर देगा, ठीक है, ताकि अच्छी तरीके से लोडिंग हो सके। नेक्स्ट, बेंच फ्लोर जो होता है, बेंच का फ्लोर उसे स्मूथ बनाएगा, ठीक है, ताकि वियर और टीयर ना हो डंपर का। नेक्स्ट, हॉल रोड में कुछ अगर बोल्डर वगैरह गिर गया है, डंपर के अ, डंपर जा रहा है तो डंपर का डाला से बॉडी से उसका अगर स्पिल कर गया है, गिर गया है बोल्डर वगैरह, तो उसे साइड कर देगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या था कि अगर मान लो कि अ, आवाजाही हो रहा है डंपर्स का, तो थोड़ा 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 गिर गिर के क्या होगा कि रो, रोड जो होगा वो अनड्यूलेटिंग बन जाएगा, ठीक है, उबड़ा खाबड़ा बन जाएगा, तो उसे वो अपने ब्लेड से कटिंग करके स्मूथ बना देगा, ठीक है। तो हमने हॉल, ए, DOZER के बारे में सारी इन चीजों को अच्छी तरीके से जान लिया, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं सेकंड, तो ऑल the above are correct, ठीक है, ऑल the above are correct, ठीक है। थर्ड नंबर देखते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा DOZER is used for which purpose, ठीक है। ये, ये देखिए डब्ल्यूसीएल का क्वेश्चन है, ठीक है, ये क्वेश्चन किसका है, डब्ल्यूसीएल एमएस का। और डब्ल्यूसीएल का जैसे कि ये क्वेश्चन है, अ, क्या होता है कि मेमोरी बेस्ड है सब, ठीक है, जितना भी क्वेश्चन आउट हुआ है सब मेमोरी बेस्ड है, क्योंकि इन सब का तो पेपर मिलता नहीं है, तो मेमोरी बेस्ड है, तो मेमोरी बेस्ड है तो थोड़ा कंसीडर करके चलिएगा। डब्ल्यूसीएल का एमएस का 2018 का क्वेश्चन है, पुशिंग एंड कटिंग क्या बोलना चाह रहा है आप? बोल तो रह-, बोल तो रहे हैं कि कटिंग भी हो जाता है, कटिंग, डिगिंग, पुशिंग DOZER कर लेगा, ठीक है। कौन सा, कौन सा ब्लेड नहीं कर पाता कटिंग? यू शेप्ड जो ब्लेड रहता है वो, वो क्या होता है, कटिंग नहीं कर पाता DOZER, ठीक है। यू शेप्ड जो, जो ब्लेड रहेगा, यूनिवर्सल ब्लेड बोलते हैं उसे, वो कटिंग नहीं कर पाता, ठीक है। तो इसके बारे में बोल रहे थे क्या, इस क्वेश्चन के बारे में, ठीक है। क्वेश्चन को देखिए, question number three, dozer is used for which purpose, ठीक है, कौन सा पर्पस के लिए यूज होता है? तो लिफ्टिंग मटेरियल, मटेरियल को लिफ्ट करने के लिए तो नहीं होता, ठीक है, पुश करने के लिए होता है। लोडिंग मटेरियल टू डंपर, इसके लिए भी नहीं होता, तो पुशिंग मटेरियल होता है, ठीक है। तो किसके लिए होता है? पुश करने के लिए, मटेरियल को पुश करता है। तो according to this question option C is correct, ठीक है। ये तो आप भी आइडेंटिफाई कर लिए होंगे आराम से, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, DOZER यूज्ड एज, ठीक है, dozer used angle blade lift नहीं कर सकता है क्या? अरे लिफ्टिंग मतलब क्या होता है? उठाना, ठीक है, लिफ्टिंग मतलब होता है उठाना, तो उठाएगा क्यों वो? वो पुश करेगा ना, एंगल पर, एंगल पर करे या फिर किसी भी तरह करे, तो पुशिंग ही क-, पुशिंग का काम कर रहा है। लिफ्ट कर ही लेता तो उठा के डंपर पर डाल दे फिर, ठीक है, तो लिफ्टिंग नहीं करता है, ठीक है। जो DOZER का मेन काम होता है वो क्या करता है, वो पुशिंग करता है। पुशिंग के लिए ही है, dozing, dozing the material, pushing the material, levelling कर सकता है, ठीक है। और फेस, फेस, फेस वगैरह में बताया गया, और बुशेस क्लीनिंग, ट्रीज वगैरह कटिंग वगैरह, ट्रीज वगैरह को क्या कर सकता है, वो पुश करके हटा सकता है वहां से, ठीक है। तो question number four, four NCL junior overman 2018 का क्वेश्चन है, DOZER यूज्ड एज, ठीक है, dozer used as loading equipment नहीं होगा, ठीक है, लोड नहीं कर सकता है। Next transport equipment, transport carry करके लेके जा नहीं सकता है, ठीक है। सी में क्या है, लेवलिंग एंड पुशिंग पर्पस, तो लेवलिंग तो कर ही सकता है कट कर करके, ठीक है, तो लेवलिंग कर सकता है। For crossing and screening purpose ये भी नहीं है, तो सी नंबर करेक्ट है। चलिए, which type of dozer does not have digging power, ठीक है, तो इसके बारे में आपको बताया गया था कि यूनिवर्सल ब्लेड जो होता है, यू शेप्ड ब्लेड के पास डिगिंग पावर नहीं होता, ठीक है। Which type of dozer does not have digging power, तो यू शेप्ड ब्लेड के पास डिगिंग पावर नहीं होता, ठीक है। तो इसमें सारे ही DOZER आ गए हैं, टिल्ट, टिल्ट दे दिया गया आपको, रो-, रूट, रूट रेक DOZER दे दिया गया, यू शेप दे दिया गया। यहाँ पर अगर एस ब्लेड DOZER दे देता तो और अच्छा था, ठीक। तो DOZER के रिगार्डिंग सब कुछ ये हो गया, ठीक है। हमने इसके बारे में जान लिया कि मशीन के बारे में जान लिया, और नेक्स्ट क्या है कि इसके बारे में यूजेस कहाँ पे है, कहाँ कहाँ यूज किया जाता है, उस, उसके बारे में जान लिया। और बाकी तो इसके बारे में कुछ जानना नहीं था, वर्किंग के बारे में तो हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं, क्रॉलर माउंटेड के बारे में सब कुछ ही जानते हैं हम लोग, ठीक है। तो नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो हमारा आ जाता है RIPPER, ठीक है। RIPPER क्या होता है, ठीक है, RIPPER के बारे में हम समझते हैं, ठीक है। RIPPER क्या होता है, ठीक है, अब हम जानते हैं RIPPER के बारे में। RIPPER क्या होता है कि ये जस्ट अटैचमेंट है, ठीक है, ये जो इतना सा पार्ट है इसी को बोलते हैं RIPPER, ठीक है। ठीक है, RIPPER, RIPPER क्या होता है, RIPPER इज एन अटैचमेंट, ठीक है, RIPPER एक अटैचमेंट है, ठीक है। जिस तरह की हम लोग खेत में हल चलाते हैं, ठीक है, फार्मर्स क्या यूज करता है, ठीक है, हल का यूज करता है, वो क्या करता है, जमीन को थोड़ा सा मतलब कि क्या बोल सकते हैं उसे हम, लूज बनाता है, ठीक है, लूज करता है, लूजन, जो जो हमारा सॉइल होता है उसे लूजन करता है, ठीक है, लूजन करता है उसे। तो किस तरीके से करता है, हल को चला के, ठीक है, बैल आगे में रहता है, पीछे हल रहता है, चलाता है। तो सेम है, ये क्या है, ये DOZER के पीछे लगा दिया गया है, ठीक है, ये ये तो हमारा DOZER है, ठीक है, ये क्या है हमारा DOZER है, DOZER के पीछे क्या लगा दिया गया, RIPPER, ठीक है, DOZER के पीछे लगा दिया गया RIPPER, और RIPPER फिर क्या करेगा, ग्राउंड को लूज करेगा, ठीक है। तो जहां भी हार्ड और स्लिपरी ग्राउंड रहेगा, ठीक है, हार्ड और स्लिपरी ग्राउंड रहेगा, या फिर अगर मान लीजिए कि टॉप सॉइल का रिमूवल ही करना है, ठीक है, तो टॉप सॉइल का रिमूवल में जनरली इंडिया में क्या यूज करते हैं हम लोग, इंडिया में हम लोग यूज करते हैं सॉवेल और डंपर कॉम्बिनेशन, ठीक है, सॉवेल और डंपर का कॉम्बिनेशन यूज हम लोग करते हैं, और वहां से क्या करते हैं, टॉप सॉइल को रिमूव कर देते हैं, ठीक है। तो बाहर के देशों में जैसे कि कैलिफोर्निया साइड में, ऑस्ट्रेलिया वगैरह में, तो क्या होता है वहाँ पे कि वो लोग क्या करते हैं, SCRAPPER वगैरह का यूज करते हैं, ठीक है, SCRAPPER और RIPPER कॉम्बिनेशन, ठीक है। तो जहां पर थोड़ा टाइट होता है, जो हमारा सॉइल वगैरह होता है थोड़ा टाइट होता है, तो क्या करता है, फर्स्ट ऑफ ऑल RIPPER से जाके रिप कर दिया जाता है, ठीक है, RIPPER से जाके रिप कर देगा, उसके बाद क्या होता है, पीछे से SCRAPPER आता है, लोड करके चला जाता है, ठीक है। तो SCRAPPER अभी हम पढ़ाए नहीं, इसके बाद SCRAPPER ही आ जाएगा, ठीक है, इसलिए दोनों को मिला मिला के बता रहा हूँ। तो RIPPER हमारा क्या हो गया, सिंपली आप जान लीजिए कि इसमें ये RIPPER is not a machinery, ठीक है, कोई भी मशीनरी नहीं है, ये क्या है, अटैचमेंट है, ठीक है, दिस इज एन अटैचमेंट। किसके पीछे लग जाता है, ये हेवी हेवी ड्यूटी ट्रैक्टर के पीछे लग जाएगा, या फिर ये हमारा लग जाएगा DOZER के पीछे, ठीक है। तो जनरली जो जो हमारा ये अटैचमेंट होता है वो हम RIPPER जो होता है वो DOZER के पीछे ही लगाते हैं, ठीक है। तो RIPPER इज एन अटैचमेंट, ठीक है, ये अलग से कोई कोई मशीनरी नहीं, ठीक है। लूज करने, ग्राउंड को लूज करने के काम में आता है, जहां भी हार्ड अगर ग्राउंड हो गया तो वहां पर इसका हम लोग यूज कर सकते हैं। एज फॉर एग्जाम्पल समझिए कि कोई सीम है, कोयला का सीम है, ठीक है, समझिए कोयला का सीम, ये रेड कलर से दिखा रहा है कोयला का सीम, और ब्लू से दिखा देते हैं कि बीच में यहाँ एक सेल का पार्टिंग आ गया, कितना मीटर का है, एक मीटर का, ठीक है, ये एक मीटर का सेल का पार्टिंग आ गया। अब एक मीटर का ब्लास्टिंग हम किस तरह से करेंगे, ठीक है, तो उसे तो उसे तो अच्छा है कि हम RIPPER को लेकर आए, RIPPER से यहाँ हम क्या करेंगे, इसको लूज करवा देंगे, ठीक है, लूज कर देगा, फिर क्या होगा, DOZER आएगा, इसको पुश करते हुए निकाल देगा यहाँ से, क्वालिटी मेंटेन हो जाएगा हमारा कोयला का, ठीक है, बीच से पार्टिंग को हटा देंगे हम आराम से, क्वालिटी भी मेंटेन हो जाएगा, अच्छी तरीके से काम भी हो जाएगा। और एक मीटर का ब्लास्टिंग हम कर नहीं सकते थे तो, तो उसमें परेशानी होती, तो RIPPER आराम से काम कर दिया वहां पे, ठीक है। तो इस जगह में RIPPER का बहुत अच्छा यूज है। और RIPPER और DOZER का कॉम्बिनेशन फर्स्ट ऑफ ऑल क्या किया, ये RIPPER से काटते हुए ये लूज करते चला गया, फिर नेक्स्ट बार आया ब्लेड से, तो ब्लेड से अपना इसको पुश करते करते निकाल दिया यहाँ से, ठीक है। तो आप RIPPER का और DOZER का कॉम्बिनेशन यहाँ पर अच्छा अच्छी तरह से समझ लिए। तो इस तरीके से RIPPER का काम हो सकता है यहाँ पे, ठीक है। ये तो हो गया आपका माइंस में। नॉर्मल जगह जहाँ पर डंपिंग डंपिंग यार्ड अगर हमें बनाना है, ठीक है, तो वहाँ पर क्या बोले थे कि डंपिंग यार्ड बनाना है तो DOZER क्या करेगा, वहाँ अप, अपरूटिंग टाइप का नेचर का ब्लेड लेके आएगा और वहाँ ट्रीज वगैरह जो रहेगा वहाँ से उसको हटा देगा, ठीक है। उसको हटाने के बाद क्या हुआ, लूज सॉइल बचा, लूज सॉइल बचा तो लूज सॉइल को क्या करेगा, लूज सॉइल अगर थोड़ा सा अगर टाइट है थोड़ा तो उसको क्या करेगा, एक बार हल हल जैसा चला देगा ये वाला जो RIPPER है, ठीक है, एक बार एक बार RIPPER आराम से चला देगा, फिर पीछे से क्या होगा कि DOZER उसको पुश करके वहाँ से हटा देगा। उसके बाद वहाँ पर हम एक बैकहो शोवेल लगा देंगे, ठीक है, उसके बाद बैकहो शोवेल लगा के वहाँ से उठवा देंगे, या फिर SCRAPPER का यूज कर लेंगे तो SCRAPPER का यूज से भी उसको हम वहाँ पर आसानी से हटा लेंगे। तो इस तरीके इस तरीके का यूज कर करके हम हम इसको कर लेंगे, ठीक है। तो RIPPER और SCRAPPER का आपको यूज हम दिखाएँगे, वीडियो के माध्यम से दिखाएँगे, जो कि जो आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। तो RIPPER का हम थोड़ा सा समझ लिए यहाँ पे, ये आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है, डाउट थोड़ा सा भी नहीं रहेगा मन में, बस आगे आप बने रहिए, आपको समझ में आ जाएगा सब कुछ, ठीक है। ये आपको दिखाया गया है यहाँ पे। तो इसमें क्या होता है, दो सिलेंडर होते हैं, हाइड्रोलिक सिलेंडर, जिसका फोर्स के वजह से ये ये फोर्स लगाता है, टूथ आपका अच्छा खासा तो क्वालिटी होता है इसका, एब्रेसिवनेस अच्छा होता है इसका, ठीक है, जल्दी मतलब कुछ होगा, मटेरियल अच्छा रहता है, कौन सा मटेरियल होता है इसके बारे में तो पता नहीं किया, लेकिन मटेरियल काफी अच्छा रहता है, ठीक है। इसको सैंक सैंक भी बोल देते हैं, ठीक है, कभी कभी आपको ये पढ़ने को मिलेगा सैंक, ठीक है, S H A N K shank, S H A N K shank. तो सैंक मतलब क्या होता है, सैंक मतलब हो जाता है आपका जो एंकल से लेके, जो एंकल बोल रहा हूँ, घुटना से, नी से लेके, के एन डबल ई नी, ठीक है, घुटना से लेके जो आपका इसका पार्ट रहता है एंकल तक का पार्ट, ठीक है, इसको भी हम लोग सैंक बोलते हैं। तो नैरो टाइप से पार्ट है, तो उसी तरह का ये भी है, ठीक है, तो इसको हम लोग सैंक भी बोलते हैं, S H A N K shank. कहीं अगर किताब वगैरह में पढ़ते हो तो ये वर्ड मिलेगा तो समझ में नहीं आएगा, इसलिए बता दिया, ठीक है। तो सैंक भी बोल देते हैं इसको, तो नैरो नैरो जैसा है तो सैंक बोल देते हैं इसे, ठीक है। तो ये क्या, क्या होता है इसमें, ये हाइड्रोलिक जो प्रेशर लगाता है उसके वजह से क्या होता है, ये डीप डाउन होता है अर्थ में, ठीक है, zero point five metre, zero point three metre, एक मीटर जैसा, मतलब कि जैसा इसका साइज है उस हिसाब से ये डीप डाउन होगा और, और क्या और क्या करेगा, सॉइल को लूज करता हुआ चला जाएगा, ठीक है। बाद में फिर SCRAPPER वगैरह से हम लोड करके उस, उस, उस जगह के मटेरियल को हटा लेंगे वहाँ से, ठीक है। तो दो यहाँ पे हाइड्रोलिक सिलेंडर्स लगे होते हैं, ठीक है, एक इधर थोड़ा सा इसको बढ़ाता है और एक प्रेशर देता है डाउनवर्ड की तरफ, ठीक है। यहाँ भी देखिए क्या लिखा हुआ है, to be fitted, to be attached with a frame of a tractor, ठीक है, ट्रैक्टर दिया या फिर DOZER, ट्रैक्टर दिया, ट्रैक्टर तो आप समझ गए होंगे कि गाँव में यूज करते हैं हम लोग हल चलाने के लिए, इसे भी यूज हम लोग कर लेते हैं, तो ट्रैक्टर या फिर, और जो माइंस में यूज, यूज हम कर लेंगे तो DOZER के साथ कर लेंगे, ठीक।
RIPPER के बारे में हमने थोड़ा सा और जान लिया। नेक्स्ट देखते हैं RIPPER के बारे में। ये सारा ही अटैचमेंट आपको DOZER के साथ ही दिखाया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ये देखिए ये क्या कर रहा है यहाँ पे, ये, ये रोड बना हुआ है शायद, ठीक है, ये पतला सा रोड है, शायद इसे हटा के दूसरा रोड बनाने की कोशिश हो रहा है, क्या हो रहा है, इसे रिपिंग, रिपिंग करते हुए जा रहा है, ठीक है। इसके बाद क्या होगा कि पीछे से SCRAPPER आएगा और पूरा ही इसको हटा देगा, फिर कुछ अगर यहाँ पर कुछ बनाना होगा तो वो बनाएगा, या फिर माइंस खोलना होगा तो माइंस खोलेगा, जो करना है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन पे आ जाते हैं। क्वेश्चन कितना है इसका, एक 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 क्वेश्चन, ठीक है, एक क्वेश्चन के माध्यम से हम समझ लेंगे RIPPER को क्या है। उसके बाद वीडियो भी दिखाया जाएगा इसका RIPPER का, ठीक है, RIPPER का SCRAPPER का कॉम्बिनेशन के साथ ही दिखाया जाएगा, ठीक है। तो which of the following statement are correct about RIPPER, ठीक है, कौन सा स्टेटमेंट सही है RIPPER के बारे में। तो ऑप्शन ए क्या बोलता है, ऑप्शन ए बोलता है it is not a separate machine, it is a plough like attachment fitted at the rear end of a heavy duty crawler mounted tractor, ठीक है, ट्रैक्टर लिख के यहाँ नीचे में जनरली अटैच भी DOZER भी किया गया, ठीक है। तो it is not a separate machine, ये कोई अलग मशीन नहीं है, ये it is, it is a plough, plough like attachment. Plough मतलब क्या होता है, हल होता है, ठीक है। Plough like, plough like attachment, attachment है fitted at the rear end, rear मतलब पीछे, of a heavy duty crawler mounted tractor, ठीक है, heavy duty crawler mounted tractor या फिर DOZER भी बोल सकते हैं, तो उसका पीछे में हम लोग लगा के, अ, काम इससे लेते हैं। ये कोई, अ, मशीन नहीं है, ये एक अटैचमेंट है, ठीक है, जो हमने डिस्कस कर लिया इसके बारे में। ऑप्शन बी देखते हैं, during dumping where surface are hard and slippery rippers are used before scraper, ठीक है, जैसा कि बोला गया कि इसका यूज हम लोग डंपिंग यार्ड में भी कर लेते हैं, ठीक है, RIPPER का, कि जहाँ पे लूज सॉइल है, लूज सॉइल को हटा दिया, उसके बाद हमको क्या मिल गया, थोड़ा टाइट सॉइल मिल गया, हार्ड सॉइल, हार्ड सॉइल मिल गया जो कि स्लिपरी नेचर का। तो स्लिपरी नेचर का ऊपर अगर हम डंप करेंगे तो क्या होगा कि हमारा स्लाइड कर जाएगा ना डंप, तो हम क्या करेंगे उसको रिपिंग कर देते हैं, ठीक है, रिपिंग करके उसको वहाँ से थोड़ा सा रिमूव कर देते हैं ताकि उबड़ा खाबड़ा बन जाता है वो। उसके बाद उस, उस, उस पर हम, अ, फिर क्या करते हैं, डंपिंग करते हैं, ठीक है। तो during dumping where surfaces are hard and slippery, ठीक है, आपने, आपने देखा होगा, जो हार्ड, मतलब हार्ड सरफेसेस होते हैं वो स्लिपरी नेचर के हो जाते हैं, ठीक है, थोड़ा सा पानी वगैरह जाता है वो, वो बहुत ज्यादा स्लिपरी हो जाता है, तो उसमें थोड़ा सा उबड़ा खाबड़ा सरफेस क्रिएट करना जरूरी था कि ग्रिप बने जो भी मटेरियल वहां पर डंप किया जा रहा है, ठीक है। तो during dumping where surfaces are hard and slippery rippers are used before scraper, rippers का यूज कर लेते हैं, RIPPER क्या करता है वहां पर जाकर उबड़ा खाबड़ा बना देता है, फिर SCRAPPER उसे हटा देता है। Both A and C are correct, ठीक है, दोनों ही सही है रिगार्डिंग, RIPPER, दोनों ही स्टेटमेंट सही है, तो option C is the answer. तो ये, ये RIPPER हमारा खत्म हो गया, ठीक है, DOZER के साथ अटैच करके रख देते हैं या फिर हेवी ड्यूटी ट्रैक्टर के साथ अटैच करके रख देते हैं, और ये लूज करता है, लूजन करता है सॉइल को, ठीक है। और, और से हम देखेंगे RIPPER का यूज हम देखेंगे SCRAPPER में देखेंगे, ठीक है, समझिएगा इसको।
SCRAPPER के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो SCRAPPER का यहाँ तक खत्म हो जाता है, ये SCRAPPER है, ठीक है, ये यहाँ तक SCRAPPER है, ठीक है। हम जानेंगे इसका पीछे क्यों लगा हुआ है, DOZER क्यों लगा हुआ है, ठीक है। पहले हम फर्स्ट ऑफ ऑल SCRAPPER को डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो SCRAPPER के बारे में हम जानते हैं अच्छे तरीके से। तो SCRAPPER में यहाँ आपको कितना दिख रहा है, टायर कितने हैं, फोर टायर, ठीक है। टायर कितने हैं, चार टायर है। नेक्स्ट, ड्राइवर कहाँ पर बैठा हुआ है, ड्राइवर का सीट यहाँ पे है, देखिए आपको दिख रहा है, ये आपका ड्राइवर का सीट है, डी लिख दिए। किस साइड में मूव करेगा, मूवमेंट इस साइड में होगा, ड्राइवर उस साइड में बैठा हुआ है, ठीक है, तो मूवमेंट इस साइड में, ठीक है। ये क्या है, ये इसका बकेट है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, बाउल बोलते हैं, B O W L bowl, ठीक है, बॉल बोल देते हैं, B O W L ball, ठीक है, बॉल हो गया ये। तो इसमें क्या होगा कि मटेरियल, ये, ये नीचे में ब्लेड रहता है, ठीक है, ये नीचे में क्या रहता है, ये नीचे में ब्लेड रहता है, कटिंग ब्लेड है, ठीक है, मटेरियल को कट करते जाएगा और इसका अंदर मटेरियल घुसते जाएगा, ठीक है। ये पूरा लोड हो जाएगा मटेरियल यहाँ पर, ये मटेरियल पूरा यहाँ पे लोड हो जाएगा, तो फिर बंद हो जाएगा, ये आराम से चलना शुरू कर देगा इस साइड में, ठीक है। ये इसका मूवमेंट इस साइड में है, ठीक है। लंबा चौड़ा मशीन दिख रहा है, लेकिन ड्राइवर का सीट यहाँ पे अच्छी तरीके से देखिएगा, SCRAPPER है, ड्राइवर का सीट यहाँ है, मूवमेंट होगा इस डायरेक्शन में, ठीक है, इस डायरेक्शन में मूवमेंट होगा। चार टायर है इसके पास, ठीक है। यहाँ पर हाइड्रोलिक्स वगैरह रहेगा और क्लियर में देखेंगे, दूसरा फिगर में देखेंगे, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। ये ब्लॉक होता है, ठीक है, ये ब्लॉक होता है, ये यहाँ पर एक ये ऐसे करके जो निकला हुआ ब्लॉक है, ये यहाँ पर DOZER पुश करता है इसे, ठीक है। पुश इसलिए करता है क्योंकि ये टॉप सॉइल में है, टॉप सॉइल में आ, क्या होता है कि सॉइल जो हमारा थोड़ा सा चिपचिपा होता है, तो उस समय क्या होगा कि उसको लोड लेके जाने में तकलीफ होता है, तो इसलिए पीछे से DOZER पुश कर देता है इसे, ठीक है, बैक साइड से पुश कर देता है। तो जो ये जो है, ये ये इसका जो है बैक साइड है, SCRAPPER का बैक साइड है, बैक साइड, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया अच्छी तरीके से कि फ्रंट साइड इसका ये वाला है, ठीक है, ड्राइवर का सीट यहाँ पे है और ये एग्जॉस्ट है, ठीक है। तो सब कुछ देख लिया आपने, ब्लेड के बारे में देख लिया, ठीक है। ब्लेड के बारे में यहाँ पर ब्लेड है, कटिंग ब्लेड है, ये इसका बॉल है, इसमें क्या होगा, कटिंग हो के मटेरियल्स इसमें फिल हो जाएंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट, नेक्स्ट फिगर में देखते हैं फिर, ये SCRAPPER के बारे में पढ़ रहे हैं, ये वीडियो के माध्यम से और क्लियर हो जाएगी, ठीक है, आप लोग अच्छी तरीके से समझते रहिए। ये देखिए रिपिंग कर रहा है, ठीक है, ये, ये यहाँ पर RIPPER आपको दिख रहा होगा, दोनों ही साथ में काम करते हैं, ठीक है, कॉम्बिनेशन में रहता है, SCRAPPER और RIPPER साथ में काम करते हैं। ये देखिए RIPPER रिपिंग कर रहा है, ये टॉप सॉइल में है, ये अंदर में अपना <clears throat> जो सैंक है उसको अंदर में डाल दिया और खींच खींच के क्या कर रहा है, लूज करा, ठीक है, हल जैसा लूज कर दे रहा है, फिर बाद में SCRAPPER आके लोड कर लेगा अपना बकेट में, अपना बाउल में, ठीक है, उसका बकेट नहीं उसको बॉल बोलता है। क्वेश्चन आ गया यहाँ SCRAPPER का, देखते हैं।
ये देखिए ये SCRAPPER किस नेचर का है, ठीक है, दोनों इसमें अटैच कर दिया गया, ठीक है। दो SCRAPPER है, ठीक है, एक SCRAPPER का यूनिट देखिए यहाँ से, दो SCRAPPER अटैच्ड है। क्यों अटैच्ड है इसके बारे में समझते हैं। ये SCRAPPER यहाँ से, ठीक है, दो SCRAPPER है, दोनों एक दूसरे में अटैच्ड है। <clears throat> अटैच कर देता है। यहाँ से क्या होता है कि ऐसे अटैचमेंट रहता है तो इसके अंदर में घुसा देता है ऐसे करके, ये अटैच हो जाता है, <clears throat> ठीक है। अटैच किस लिए करता है, तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि इसका देखिए इस, ये, इसका जो बॉल है, इसका जो बॉल है, बॉल में इसका मटेरियल भरा हुआ है, ठीक है, मटेरियल भरा हुआ। और जब मटेरियल भर जाता है और टॉप सॉइल है तो आपको बताया गया कि टायर माउंटेड है, थोड़ा सा चिपचिपा होने के कारण से क्या होता है यहाँ पर सही से इसमें खिंचाव नहीं बनता है, ठीक है, ड्राइवर सही से खींच नहीं पाता है। तो दोनों को एक साथ कनेक्ट कर दिया गया। अब क्या होता है, फर्स्ट में ये अपना लोड कैरी कर लिया, ठीक है, फर्स्ट में क्या किया, ये अपना लोड भर लिया, ये कैरी कर लिया, बोलो ये फर्स्ट, फर्स्ट में अपना लोड को फिल, फिल कर लिया। यहाँ नीचे में बकेट, यहाँ पर ब्लेड है इसका, ब्लेड के सहारे से कटिंग करते करते अपना, अपना जो बाउल है उसको भर लिया, ठीक है। भर लिया तो क्या हुआ, ये जब भर लिया उसके बाद फिर ये भरना शुरू करेगा। इसका, इस, इसका देखिए बाउल खाली है, ठीक है, इसका बाउल खाली है, तो ये भरना शुरू करेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जब भर लिया तो वो भरना शुरू करेगा। जब ये भर रहा था तब पुशिंग फोर्स कहाँ से आ रहा था, पीछे से आ रहा था। ये जो, ये जो आपका SCRAPPER है ये क्या कर रहा था, पुशिंग कर रहा था, ठीक है। ये खाली है देखिए, ये जब भर गया, अब क्या करेगा, जब ये भर गया, ठीक है, ये जब अपना भर लिया, अब ये भरना शुरू करेगा। जब ये भरना शुरू करेगा तो इसको खींचने का काम कौन करेगा, ये किसको खींच लेगा, ठीक है। जब ये भर रहा था तो उस समय से पुश कौन कर रहा था, पीछे वाला पुश कर रहा था, ठीक है। जब पीछे वाला भरेगा तो उसको खींचेगा कौन, ये भी खींचेगा, प्लस ये, ये भी अपना फोर्स लगाएगा, तो दोनों ही अपना कॉम्बिनेशन के साथ आराम से वहां से निकल जाएगा, अच्छा खासा लोड भी ले लेगा, DOZER का जरूरत भी नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज समझ में आया आपको कि SCRAPPER के पीछे में यूजुअली क्या किया जाता है कि DOZER उसको पुश करते रहता है पीछे से, लेकिन ऐसा कॉम्बिनेशन इन लोग कर लिया कि आगे ये लोग एक, एक साथ ज्वाइन कर लिया, गठबंधन किया, फिर क्या किया उसके बाद फर्स्ट में जब ये भरा अपना मटेरियल को, ठीक है, पूरा ही डिलीट कर, पूरा ही ऐसे कर देते हैं, हटा देते हैं, आप समझिएगा इसको, ठीक है, इसको अच्छा तरीके से समझिएगा, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या हुआ कि ये, ये दोनों साथ में जुड़ा हुआ, ठीक है, जुड़ा हुआ, ये आया साथ, ये आया होगा, ये आके ये यहाँ पर मटेरियल, ये ब्लेड से अपना मटेरियल भर लिया। जब ये भर लिया तो ये नहीं भरा, ये इसका, इसका देखिए मटेरियल खाली है, ठीक है। जब ये भर लिया तो उस समय इसको पुशिंग करने का काम ये वाला जो SCRAPPER है, ये वाला SCRAPPER कर रहा था, इसको पुश। उसके बाद जब ये भर लिया उसके बाद क्या हुआ कि ये अपना मटेरियल, उसके बाद ये ब्लेड को लोअर डाउन किया, ठीक है, हाइड्रोलिक से ये लोअर डाउन किया अपना, अप, अपना ब्लेड को हाइड्रोलिक रैम से, और फिर ये भरना शुरू किया। जब ये भरना शुरू, शुरू कर रहा है तो ये अपना तो प्रेशर लगा ही रहा है, उसका, इसका इंजन तो प्रेशर लगा ही रहा है, प्लस इसका भी इंजन साथ में मिलकर खींच रहा है इसको, ये दोनों अपना कॉम्बिनेशन से आराम से काम कर लेगा, लोड का लोड भी कैरी हो गया, DOZER का ज़रूरत नहीं पड़ा, ठीक है। तो ये चीज समझ में आ रहा होगा आपको SCRAPPER किस तरह से काम किया है यहाँ, ठीक है। जनरली क्या होता है कि SCRAPPER कॉम्बिनेशन में काम करता है किसका, RIPPER का, ठीक है। तो RIPPER तो यहाँ जरूरत हुआ ही होगा क्योंकि आपको दिख रहा है यहाँ पर सब सॉइल सब लूज रिप किया हुआ है, लूज है सब, जितना भी सॉइल है यहाँ पे लूज है। तो यहाँ पर कौन लूज किया होगा इसको, RIPPER किया होगा लूज, वो हम वीडियो में देख के अच्छी तरीके से समझ लेंगे, ठीक है। इसके बाद हम वीडियो हम देखेंगे, ठीक है। थोड़ा सा देख लेते हैं हम इधर, उसके बाद हम वीडियो की तरफ जाएँगे, ठीक है। तो ये RIPPER, ये जो RIPPER जो पीछे आपको दिख रहा है, ये क्या करता है कि जो यहाँ पर सॉइल मौजूद है इसको क्या करता है, लूज करता है, ठीक है। लूज करता है, जिस तरह हल खेत में लूज करता है सॉइल को, उस तरह ये RIPPER यहाँ पर लूज करता है सॉइल को। फिर पीछे से क्या होता है, ये SCRAPPER आता है और अपना अपना जो ब्लेड है उसके उसके उसको उसके सहारे क्या करता है, ये अपना जो बाउल है उसको भर लेता है, ठीक है। भरने के बाद क्या होता है, जब ये फंसने लगता है, ठीक है, तो क्या होता है, पीछे से DOZER आके इसका जो यहाँ ब्लॉक है, पीछे का जो ब्लॉक है उसमें ये ब्लेड लगाता है अपना DOZER, अपना ब्लेड लगा के इसको पीछे से पुश कर देता है। पुश कर देता है तो क्या होता है, SCRAPPER वहाँ से आराम से निकल जाता है। फिर SCRAPPER ये जो माइंस है, ठीक है, माइन से निकल के कहाँ जाएगा, ये माइन से निकल के चल गया डंपिंग यार्ड में। डंपिंग यार्ड में जाके वहाँ पर डंप कर दिया। किस तरीके से डंप करेंगे वो भी हम अच्छी तरीके से देखेंगे, SCRAPPER किस तरीके से डंप करता है, ठीक है। ये तो उछलेगा नहीं, तो नीचे से ही कुछ इसका सिस्टम होगा कि नीचे से ही ये अपना मटेरियल को निकाल देता है, तो वो वो भी हम देखेंगे। तो ये माइंस में है, ठीक है। अभी जो पिक्चर है ये माइंस का पिक्चर है, ये यहाँ से बकेट को फिल करेगा, फिर डंप यार्ड में जाकर डंप करेगा, ठीक है। तो SCRAPPER का यूज कहाँ पे हो रहा है अभी, ये टॉप सॉइल रिमूवल में काम चल रहा है इसका। किसके साथ कॉम्बिनेशन में काम चल रहा है, RIPPER के साथ। RIPPER क्या कर रहा है, सॉइल जो टॉप सॉइल का सॉइल है उसको क्या कर रहा है, लूज कर दे रहा है। लूज करने के बाद क्या हो रहा है, SCRAPPER पीछे से आ रहा है और अपने ब्लेड का सहारे वो अपना बाउल को फिल कर रहा है। फिल करके यहाँ से निकलने में फिर क्या मदद मदद भी कौन उसका कर रहा है, पुशिंग भी कौन कर रहा है, DOZER ही पुश कर रहा है उसको। पुश करके थोड़ा दूर निकाल देता है, तो जो ये जो मडी मतलब कि थोड़ा स्टिकी वाला एरिया होता है वहाँ से निकाल देता है। उसके बाद ये आराम से चला जाता है और फिर डंप करके फिर रास्ता से पीछे से इस साइड से रास्ता से फिर से आ जाएगा यहाँ से, फिर लोड लेना शुरू करेगा, फिर इसको DOZER पुश करके भेज देगा इसको, ठीक है। तो DOZER थोड़ा देर के लिए पुश करता है, पूरा पुश करके इसको डंप यार्ड तक लेके नहीं जाता, ठीक है। इसको रीजन से निकाल देता है, जिस रीजन में ये फंस सकता है उस रीजन में निकाल देता है, उसके बाद ये आराम से चला जाता है, ठीक है। तो सारा ये चीज हम लोगों ने देख लिया इसके बारे में। अब DOZER और RIPPER कॉम्बिनेशन का हम लोग वीडियोस देखेंगे और किस तरीके से ये काम होता है ये भी हम देखेंगे, ठीक है। आप लोगों के दिमाग में बहुत सारा डाउट अभी चल रहा होगा, RIPPER का ब्लेड का लेंथ और ब्रेथ कितना होता है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। वो वेरी करेगा ना, फिक्स होता है कि मतलब कुछ जनरलाइज तो किया हुआ नहीं है, सीएमआर में लिखा हुआ है, सीएमआर 2017 में कितना ही होगा, ठीक है। <clears throat> तो वीडियोस हम थोड़ा सा देख लेते हैं।
सब कुछ हो गया, कुछ तो ऐसा बचने की पार्ट्स का नाम नहीं बताया आप लोग को, पार्ट्स का नाम नहीं बताया, देख लेते हैं पार्ट्स का नाम, ठीक है, पार्ट्स का नाम यहाँ से, यहाँ से देख लीजिए, ठीक है। और भी ये देखिए बाउल है ये आपका, ठीक है, बाउल है। और इसका, इसका कटिंग का होता है इस साइड में, ये इसका, इसका मूवमेंट का डायरेक्शन कौन सा हो जाएगा, इसका मूवमेंट का डायरेक्शन इस साइड हो जाएगा, ठीक है, ये साइड मूवमेंट का डायरेक्शन हो जाएगा। ये ड्राइवर यहाँ पे बैठा हुआ इस साइड में जाएगा, और इसका ब्लेड कहाँ पे रहेगा, इसका ब्लेड यहाँ पे रहेगा, इसका इसका जो ब्लेड रहेगा वो यहाँ पे रहेगा, ठीक है, यहाँ पे इसका ब्लेड रहेगा, ये आराम से कट करते हुए जाएगा, कट करेगा यहाँ से, इसका, इसका जो मटेरियल होगा यहाँ पे भरते हुए जाएगा, ठीक है। वीडियोस देख लेते हैं, उसके बाद SCRAPPER का टाइप भी होता है, फिर टाइप के बारे में डिस्कशन करेंगे। चलिए वीडियोस की तरफ चलते हैं। लेबलिंग डायग्राम में ऐसा कुछ तो है नहीं, ठीक है, चलिए ठीक है, ठीक है, वीडियोस की तरफ चलते हैं। ये यहाँ पे अभी क्या हो रहा है कि दोनों ही, जैसा कि आपको बताया गया था कि दोनों जो SCRAPPER है, ठीक है, दोनों SCRAPPER साथ में जुड़े हुए हैं, ठीक है, दोनों साथ में जुड़ के काम कर रहे हैं, ठीक है। ये SCRAPPER, ये, ये वाला जो SCRAPPER है, ठीक है, ये भी एक अलग SCRAPPER है, SCRAPPER वन, और ये है SCRAPPER टू, ठीक है, दोनों ही ज्वाइंट है, ज्वाइंट जैसे कि आपको बताया गया, ठीक, ज्वाइंट होके दोनों काम कर रहे हैं। किस तरीके से काम कर रहे हैं देखिए, देखिए किस तरीके से भरता जा रहा है, ठीक है, हम कंटिन्यू कर ये देखिए, ये आपको यहाँ पे दिख रहा होगा अच्छी तरीके से, किस तरीके से यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये अपना बकेट को फिल कर रहा है, ठीक है। ये जो, ये जो इसका बकेट है धीरे धीरे फिल हो रहा है, ठीक है, ये इसका बकेट देखिए, बकेट देखिए धीरे धीरे फिल हो रहा था, ठीक, देखिए फिल होता जा रहा बकेट इसका।
ये देखिए फिर आ रहा है इधर से, इधर से क्या हो रहा है कि RIPPER सब आ रहे हैं, ठीक है, इस साइड से RIPPER सब आ रहे हैं, ठीक है। ये इधर से, इधर से जा रहे हैं माइंस के, माइंस से निकल के डंप यार्ड की तरफ जा रहे हैं, यहाँ से, अ, फिल करते करते, ठीक है, और फिर इधर से घूम के इस ये लोग आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप लोगों, अ, आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आ रही होगी कि ये जो DOZER यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये, ये लोग क्या कर रहे हैं, ये लोग रिपिंग का काम कर रहे हैं। ये क्या कर रहे हैं, सॉइल को लूज कर रहे हैं, ठीक है, सॉइल को लूज करते जा रहे हैं। इस साइड का सॉइल ऑलरेडी लूज हो चुका है, ठीक है, इस साइड का जो सॉइल है वो ऑलरेडी लूज हो चुका है। तो इधर में जब लूज हो चुका है तो SCRAPPER इधर से आ रहे हैं और, और दोनों ज्वाइनिंग में है, ठीक है, दोनों ही गठबंधन किए हुए हैं, एक, एक दूसरे से अटैच्ड है कि पहले वाला भरता है, ये वाला जब भर जाएगा उसके बाद तब तक ये इसको पुश करते रहता है, जब ये वाला भर जाएगा उसके बाद ये भरना शुरू करेगा, ये भरना शुरू करेगा, उस, उस समय क्या होगा कि ये, ये इसको खींचेगा, ये, ये पीछे वाले को खींचेगा, और ये दोनों साथ में मिलकर काम करेंगे, ठीक है। तो first of all ripper loose कर रहा है, ठीक है, आराम से आप समझ सकते हैं यहाँ पे कि RIPPER यहाँ पर जो मटेरियल है उसे लूज कर रहा है, उसके बाद SCRAPPER लोड कर रहा है, लोड करवा रहा है, ठीक है। चलिए देखते हैं, फिल हो गया, दूसरा फिल करवाया, ये अब भरना शुरू करेगा। तो ब्लेड देखिए, ब्लेड यहाँ पे होना चाहिए, ब्लेड देखिए माइन से, अ, अ, माइन से निकल के डंप, डंप करके सारे स्क्रैपर्स आ रहे हैं पीछे से, और वो दोनों डो-, वो दोनों जो DOZER है वो रिपिंग कर रहे हैं।
अब क्या हो रहा है, ठीक है, अब क्या हो रहा है, अब ये लोग है ना सो डंपिंग यार्ड में पहुँच रहे हैं, ठीक है। Now they are in dumping yard, ठीक है, now they are in dumping yard, dumping yard, ठीक है, now they are in dumping yard. अब डंपिंग यार्ड में ये आ गए, आप देखिएगा यहाँ पर किस तरीके से ये अपने बकेट को खाली करेंगे, ठीक है। देखिए खाली होना स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो आप लोगों ने यहाँ पर अच्छी तरीके से देखा कि किस तरीके से, अ, SCRAPPER जो हमारा था वो काम कर रहा था, ठीक है। अब इसका एनिमेटेड पार्ट आप देखिए, ठीक है, SCRAPPER किस तरीके से काम कर रहा है, किस तरीके से ये अपने बकेट को उतार रहा है, ठीक है, वो आप एनिमेटेड पार्ट देखिए इसका। ये यहाँ पे जो आपका सिलेंडर यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, ये वाला जो है ना सिलेंडर है, ये क्या कर रहा है, जब ये नीचे की तरफ पुश कर रहा है, ठीक है, जब, जब ये, जब ये नीचे की तरफ पुश कर रहा है तो उसका ब्लेड क्या हो रहा है, अटैच हो जा रहा है, यहाँ पे ग्राउंड के पास अटैच हो रहा है, ठीक है, blade dipped into the ground, into the ground, ठीक है। जब ये ऑपरेट हो रहा है, जब ये वाला ऑपरेट हो रहा है, ठीक है, ये, ये वाला जब ऑपरेट हो रहा है, ये वाला पार्ट, तो क्या हो रहा है कि ये डिप्ड इनटू the ground, इसका जो ब्लेड है वो ग्राउंड में डिप कर रहा है जब ये इस तरह से ऑपरेट हो रहा है, ठीक है। और फिर ये, ये अपना काम कर रहा है। जब क्या हो रहा है, जब ये भर जा रहा है, जब ब्लेड पूरी तरीके से भर जा रहा है, तब क्या हो रहा है, ये, ये जो ब्लेड है अपना ये से उठा लेता है। जब इसे है ना डंप करना रहता है तब ये ब्लेड को अप की तरफ खींच देता है, ठीक है, ये ऊपर की तरफ खींच जाता है तो ये वाला जो पार्ट है ये खुल जाता है और नीचे से डिस्चार्ज हो जाता है, नीचे से क्या होता है, डिस्चार्ज हो जाता है। आप इसको अच्छी तरीके से वीडियो में देखिए, ठीक। हॉल मतलब लोड, लोड ले लिया, ठीक है, लोड ले लिया, हॉल मतलब वो कैरी करके जा रहा है। देखिए अब डंप करना शुरू कर दिया, ये उठाया इसको, ठीक है, ये क्या किया यहाँ पे, ठीक है, raised, raised so to discharge the load, discharge the load, ठीक है, ठीक है, रेज्ड, ये वाला जो था इसको रेज किया गया इस साइड में ताकि ये अपना लोड को डिस्चार्ज कर सके, ठीक, डिस्चार्ज करके उसी को लेबल करते हुए ये चला गया। फिर से ये वाला देखिए रिटर्न हो गया, फिर से एक बार देखिए इसे, ठीक है, फिर से एक बार देखिए इसे, ठीक है, लोड कर लिया, अब हॉल कर रहा है, कैरी करके लेके जा रहा है, कहाँ जाएगा, डंपिंग यार्ड में जाएगा। डंपिंग यार्ड में पहुँच गया तो अपना टेलीस्कोपिक, मतलब टेलीस्कोपिक बोल रहा हूँ, सिलेंडर को अप किया, जिसकी वजह से जो बाउल था वो डिस्चार्जिंग नेचर का हो गया, ठेलते ठेलते उसे नीचे कर दिया, ठीक है, और डिस्चार्ज भी किया कैसा, लेवल से कर दिया, फिर ये रिट्रैक्ट करके पीछे की तरफ चला गया, ठीक है। ठीक है, तो आशा करता हूँ आप लोग को SCRAPPER समझ में आया होगा, RIPPER का कॉम्बिनेशन भी आप लोगों ने अच्छी तरीके से देखा, ठीक है, SCRAPPER और RIPPER का कॉम्बिनेशन भी देखा। इसमें क्या हो रहा था, ये यहाँ पर क्या कर रहा है, ये यहाँ पे ये वाला जो मशीन है ये रिपिंग कर रहा है, ठीक है, रिपिंग कर करके सॉइल को लूज करते जा रहा है, ठीक है, रिपिंग कर रहा है, रिपिंग करते जा रहा है, और ये सब क्या हो रहा है, ये सब लौट के आ रहा है, रिटर्न हो रहा है, ठीक है, रिटर्न, रिटर्न SCRAPPER है सब, सब डंप यार्ड से रिटर्न हो के आ रहा है माइंस की तरफ। और ये वाला क्या है, ये लोग लोड कैरी करके जा रहे हैं, ठीक है, ये लोग लोड, लोड कैरी कर करके ये लोग जा रहे हैं, डंप यार्ड जा रहे हैं ये लोग और ये लोग रिटर्न हो रहे हैं फ्रॉम डंप यार्ड, ये लोग डंप यार्ड की तरफ जा रहे हैं। ठीक है, तो आपको ये ऑपरेशन पूरा ही समझ में आया होगा। ठीक है, SCRAPPER और RIPPER का जो कॉम्बिनेशन से ये लोग टॉप सॉइल को किस तरीके से रिमूव कर रहे हैं, ये ऑपरेशन अच्छी तरीके से आपको समझ में आया होगा। ठीक है, इसके ऊपर हम लोगों ने क्वेश्चंस भी किया है। ठीक है, नेक्स्ट हम SCRAPPER के ऊपर थोड़ा सा क्वेश्चन करके देख लेते हैं इसको। ठीक है, किस तरीके से ये रिमूव कर रहा था, ये ये आपको वीडियो वीडियो जब मिलेगा तो आप फिर से एक बार देख भी लीजिएगा। और ठीक है, तो एक बार एक बार हम यहाँ से दिखा देते हैं आप लोग को अच्छी तरीके से। ये इसका ब्लेड है, ठीक है, ये इसका ब्लेड था जहाँ से ये लोड कर रहा था। ठीक है, ये ब्लेड है इसका। ये क्या होता है, ये जब पुश डाउन करता है, ये वाला जो हाइड्रोलिक है, ये ये वाला जो हाइड्रोलिक सिलेंडर है, जब इसको पुश डाउन करता है तो क्या होता है, ब्लेड जाके नीचे में सटता है सॉइल के साथ, और वो फिर क्या करता है, उसको कटिंग करते करते अपने ऊपर यहाँ पे लोड कर लेता है। ठीक है, लोड कर लेता है। लोड करने के बाद क्या होता है कि जब इसका डिस्चार्जिंग का समय आता है तो क्या करता है कि डिस्चार्जिंग का समय जब आता है तब ये अपना जो सिलेंडर है इसे ऊपर उठाता है। ठीक है, डिस्चार्जिंग का समय जब आता है तो ये सिलेंडर को अपना ऊपर उठाता है। आपने देखा था वीडियो में, ये ऊपर उठ जाता है, ये नीचे खाली हो जाता है, तो आराम से यहाँ से गिरना शुरू हो जाता है। जब गिरता है तो फिर ये लेबल भी, जो वो जो ब्लेड रहता है वो उसे लेबलिंग भी करते हुए चला जाता है। इसमें DOZER का रिक्वायरमेंट नहीं पड़ता। ठीक है, डंपिंग यार्ड में DOZER का रिक्वायरमेंट भी नहीं, नहीं इसमें होता है। ये लेबलिंग करते हुए आराम से डंप करके चला आता है। ठीक है, तो आपने वीडियोस को अच्छे तरीके से देखा। ये यहाँ पर ड्राइवर का सीट था इसका यहाँ पे। ठीक है, ये वाला इसका ब्लॉक है जहाँ से इससे क्या होता है, DOZER पुश करता था। ठीक है, ठीक है, ये हमारा पुशर पुशर ब्लॉक है। ये जो हमारा पुशर ब्लॉक है, पुशर ब्लॉक हमारा किसमें रहता है, SCRAPPER में रहता है। पुशर ब्लॉक, पुशर ब्लॉक हमारा SCRAPPER में रहता है, और पुशर ब्लॉक से ही ये जो ब्लेड है DOZER इसे पुश करता है पीछे से। ठीक है, तो जनरली इंडिया में हम लोग क्या यूज करते हैं, इंडिया में हम लोग शॉवेल और डंपर का कॉम्बिनेशन ही यूज करते हैं टॉप सॉइल में। ठीक है, हमारे लिए वही एफिशिएंट होता है। ठीक है, तो RIPPER और SCRAPPER का कंसेप्ट भी देख लिया हमने अच्छी तरीके से, वीडियो के माध्यम से भी देख लिया किस तरीके से SCRAPPER यूज की जाती है। ठीक है, जनरली आपको इधर तो ले देखने को नहीं मिलेगा, हमारे कंट्री में तो कहीं कहीं भी हमने देखा नहीं है अभी SCRAPPER को। ठीक है, RIPPER तो मिल जाता है लेकिन SCRAPPER देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, अच्छा हाँ, इसका टाइप्स के बारे में डिस्कस नहीं किया। ठीक है, इसका टाइप्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ये क्वेश्चन ये क्वेश्चन कर लेते हैं, उसके बाद टाइप्स के बारे में डिस्कस करते हैं। ठीक है, which of the following is correct about scraper. Scraper के बारे में कौन सा सही है? ठीक है, कोई भी क्वेश्चन का डिस्क्रिप्शन बचा आ, मतलब कि बताने के लिए तो इस तरह का क्वेश्चन को बना लिया जाता है ताकि आपको उसके बारे में पता चल जाए क्या ये मशीनरी क्या है, ठीक है। तो ऑप्शन ए में है कि डीजल पावर्ड, ठीक है, डीजल पावर्ड है, आप लो, आप, आप लोगों ने देख भी रहा था कि कोई भी कनेक्शन नहीं, इलेक्ट्रिक कनेक्शन नहीं, डीजल, डीजल पावर्ड है और tyre mounted open cast equipment, ठीक है। Maximum efficiency achieved on flat gradient, flat gradient जब होगा तो इसका एफिशिएंसी अच्छा रहेगा, ठीक है। टायर माउंटेड है, ऑब्वियस बात है, ग्रेडियंट फ्लैट रहेगा तो अच्छा रहेगा, ज़्यादा अगर ग्रेडियंट पर चलाएँगे तो एफिशिएंसी लूज हो जाएगी। सी में क्या बोलता है, scraper should be used for removal of top soil और unconsolidated rocks if ground is slippery then after ripping scraper can be deployed. बोल रहा है कि SCRAPPER को किस काम में यूज हम करते हैं, टॉप सॉइल को हटाने के लिए करते हैं या फिर अनकंसोलिडेटेड रॉक्स को हटाने के लिए। अनकंसोलिडेटेड रॉक्स में क्या क्या आ जाएगा आपका, अनकंसोलिडेटेड रॉक्स में आपका ब्लास्टिंग मटेरियल भी आ जाएगा, ठीक है, रिप्ड किया हुआ मटेरियल आ जाएगा जो कि कंसोलिडेटेड था लेकिन रिपिंग के बाद वो अनकंसोलिडेटेड हो गया, ठीक है। तो आपका ब्लास्टिंग फ्रेगमेंट्स भी हो जाएगा जो कि कंसोलिडेटेड मटेरियल को अनकंसोलिडेट कर दिया, रिपिंग के बाद भी वो अनकंसोलिडेट हो जाता है। तो SCRAPPER किस किस के बाद यूज कर सकते हैं, removal of top soil, top soil को तो आराम से कर ही सकते हैं, ठीक है, आफ्टर, आफ्टर रिपिंग या फिर विदाउट रिपिंग जैसा भी कंडीशन हो, और अनकंसोलिडेटेड रॉक्स को भी रिमूव हम कर, कर सकते हैं। अगर नेक्स्ट कंडीशन बोल रहा है कि if ground is slippery, ठीक है, ग्राउंड जैसा कि अगर हार्ड होता है तो वो स्लिपरी हो जाता है, ठीक है, तो जब स्लिपरी हो जाता है तो रिपिंग करवा देंगे, उसके बाद हम लोग SCRAPPER को डिप्लॉय कर देंगे, ठीक है। Employ generally used for persons, ठीक है, और डिप्लॉय मशीनरी, ठीक है, डिप्लॉय जो यूज होता है वो मशीनरी के लिए यूज किया जाता है और एम्प्लॉयड पर्संस के लिए, ठीक है। तो ये हो गया। डी नंबर में क्या है, during cutting most of the time a dozer is required to push the scraper from the back side. ये आपने देखा कि during most of the time एक क्या होता है कि DOZER पीछे से उसको, उसका जो पुसर, पुसर जो उसका होता है, पीछे से जो पुसर ब्लॉक होता है, पुसर, पुसर ब्लॉक से पुश करते रहता है DOZER पीछे से SCRAPPER को, ठीक है। तो all the above are correct, ठीक है, all the above are correct regarding this statement. तो SCRAPPER के बारे में आपने अच्छी तरीके से जाना, RIPPER के बारे में अच्छी तरीके से जाना, DOZER के बारे में अच्छी तरीके से फंक्शनलिटी को उसका समझ लिया, ठीक है। तो तीन चीज यहाँ पर हम लोग खत्म कर लिए हैं। कितने टाइप्स के होते हैं हमारे SCRAPPER? SCRAPPER हमारा दो, दो टाइप का होता है। पहला क्या है, ठीक है, पहला टाइप हमारा है सेल्फ प्रोपेल्ड, ठीक है, सेल्फ प्रोपेल्ड खुद से जो है ना चलता है। जितने भी आप वीडियोस में देखे वो सेल्फ प्रोपेल्ड थे, वो कौन से थे, सेल्फ प्रोपेल्ड। जितना भी वीडियोस में आपने देखा, चाहे वो अटैचमेंट दो, दोनों साथ में है या फिर जो अलग-अलग भी है और उसे पीछे से DOZER धक्का मार रहा है, ठीक है, वो दोनों ही क्या थे, जो, जो, जो भी आपने देखा वो सब सेल्फ प्रोपेल्ड थे, खुद से ही वो एनर्जी जनरेट करके SCRAPPER चल रहे थे। नेक्स्ट क्या होता है, नेक्स्ट हमारा हो जाता है towed type, T O W E D towed, T Y P E type, towed type. तो टोड का मतलब क्या होता है, टोड आता है कौन सा वर्ड से, tow, T O W tow, ठीक है। टोड कहाँ से आता है, वर्ड टो से आता है, T O W tow. Tow का मतलब क्या होता है, ठीक है, टो का मतलब क्या होता है, टो का मतलब होता है टू पुल, ठीक है, कोई चीज को खींचना, कार को खींच रहा है या अदर व्हीकल को खींच रहा है, ठीक है, यूजिंग रोप और चेन, ठीक है। तो टू पुल अ कार और अनदर व्हीकल, कोई भी व्हीकल को खींचना, किससे, चेन या फिर रोप को बाँध दिया उससे खींच रहे हैं, ठीक है। तो टाइप आपने देख लिया यहाँ पे सेल्फ प्रोपेल्ड और टोड, टोड टाइप, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, ठीक है। तो टोड टाइप कैसा होगा, जो SCRAPPER था वो SCRAPPER, ठीक है, यहाँ से क्या हो जाएगा, ये ब्लेड व्लेड सब कुछ रहेगा, बॉल वॉल सब कुछ रहेगा इसका, यहाँ पे सिर्फ यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम एक चेन से या फिर कोई भी रोप से या फिर यहाँ पर एक, अ, कुछ रॉड वगैरह लगा के क्या करेंगे, यहाँ पर एक मशीनरी रहेगा जो इसको खींच रहा हो, ठीक है। ये मशीनरी क्या हो सकता है, ये मशीनरी DOZER हो सकता है, ठीक है, या फिर, अ, हेवी, हेवी ड्यूटी ट्रैक्टर हो सकता है। ये लोग क्या करेंगे, ये SCRAPPER को खींचेगा, तो इस जब ये खींचेगा तो क्या करेंगे, ये एक अटैचमेंट बन जाएगा, ठीक है। तो टोड, इसलिए इसको बोलते हैं टोड टाइप, क्योंकि इसको खींचा जाएगा, ठीक है, इसे खींचा जाएगा। तो हम इसका, अ, देख लेते हैं, थोड़ा सा फिगर देख लेते हैं कैसा होता है, ठीक है। ये यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर DOZER है, ठीक है, DOZER है और DOZER इसको खींच रहा है। यहाँ देखिए ये वाला अटैचमेंट है, ये टोटल SCRAPPER ही है, ठीक है, ये SCRAPPER ही है, आपको दिख रहा है ये SCRAPPER है और ये अटैचमेंट है, अटैचमेंट के साथ ये DOZER इसको खींच रहा है इधर से। तो इसके पास तो कोई इंजन नहीं है, ये जो SCRAPPER है इसके पास कोई इंजन नहीं है, इसको खींचा जा रहा है, इसलिए इसको बोलते हैं towed type, T O W E D, towed type, ठीक है, ये टोड टाइप हो गया, टोड टाइप SCRAPPER। तो पहला हो गया सेल्फ, सेल्फ प्रोपेल टाइप, खुद से ही चलेगा वो, और दूसरा हो गया टोड टाइप से खींच के चलाया जाएगा, ठीक है, ये भी टोड टाइप है, ठीक है, इससे भी DOZER ही खींच रहा है, ठीक है। तो SCRAPPER यहाँ पर ब्लेड वगैरह सब कुछ है, ये इसका ऊपर आएगा सब कुछ ही, ये, ये वाला इसका, इसका देखिए अंदर मटेरियल भी भरा हुआ, ठीक है। तो ये SCRAPPER ही है, लेकिन ये अटैचमेंट जैसा यूज हो रहा है, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं टोड टाइप, ठीक है, इसको खींचा जा रहा है, ठीक है, यहाँ पे देख रहे हैं अटैचमेंट है, अटैचमेंट से इसे खींचा जा रहा है, तो इसको हम बोलेंगे टोड टाइप SCRAPPER। तो दो टाइप के SCRAPPER हो गए, फर्स्ट हो गया हमारा सेल्फ प्रोपेल टाइप और सेकंड क्या हो गया टोड टाइप, ठीक है। तो SCRAPPER खत्म हो गया। अब हम SCRAPPER ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे और हम, ठीक है, तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है GRADER, ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक हमारा GRADER है, हम इसे भी अच्छी तरीके से देख लेंगे, ठीक है। ठीक है, यहाँ फिगर में आपको दिख रहा है GRADER, यहाँ पे दिख रहा है आपको, ठीक है, यहाँ से फील नहीं आएगी, हम नेक्स्ट रियलिस्टिक डायग्राम में चलते हैं, ठीक है। यहाँ थोड़ा सा पहले हम जान लेते हैं GRADER करता क्या है, ठीक है। GRADER जैसा कि आपको फिगर से मालूम हो रहा होगा कि ये क्या कर रहा है, कि डस्ट लेके जा रहा है, ठीक है, जो हॉल रोड वगैरह में जो डस्ट पड़ा हुआ रहता है उसको समेट के साइड करते जा रहा है, ठीक है, पाइल्स बनाते हुए जा रहा है। देखिए यहाँ पर एक हिप पाइल्स बनाते जा रहा है, ये साइड साइड में, ये जहाँ जहाँ चलते जा रहा है यहाँ भी देखिए हिप बनते जा रहा है, ठीक है। तो ये इस तरह करके ये क्या करेगा, लेके जाएगा, समेटते हुए सारा ही डस्ट वगैरह को लेके जाएगा और साइड की तरफ। इसका ब्लेड मूवेबल होता है, ठीक है, 60 डिग्री तक इसका जो ब्लेड होता है वो मूव करता है, ठीक है, लगभग 60 डिग्री तक मूव कर, मूव करता है ब्लेड इसका। तो इससे क्या होता है, आसानी से मटेरियल्स को बल्क में लेके टर्न करके साइड में हिप, हिप पाइल में वहाँ पर स्टॉक कर देगा, ठीक है, जमा कर देगा उसको साइड में। तो इस तरह से क्या होगा कि सारा ही जो उसका डर्ट रहेगा <clears throat> हॉल रोड के ऊपर का जितना भी डस्ट वगैरह रहेगा सबको साफ करने में सक्षम रहेगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख भी रहे होंगे कि किस तरीके से अच्छी तरीके से ये डस्ट को साफ कर दे रहा है पूरा, ठीक है। तो मेन, मेन पर्पज इसका यही है कि ये, बरसात वगैरह का सीजन में क्या होता है कि जब रोड वगैरह, हॉल रोड वगैरह, बेंचेस वगैरह जब बहुत ज़्यादा कदीला हो जाता है, ख़राब हो जाता है, वहाँ पर डंपर्स का चलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, तो GRADER आके वहाँ पर ग्रेडिंग कर देता है और सारा ही डस्ट वगैरह को सब कुछ साइड कर देता है, मडी, मडी प्लेसेस को ठीक कर देता है, ठीक है। तो graders are very much useful in rainy season, ठीक है, रेनी सीजन में भी यूजफुल है और प्लस नॉर्मल डेज में भी क्या होता है कि जब, जब डस्ट का जन, जनरेशन बहुत ज़्यादा होने लगता है तो फिर चलना फिरना मुश्किल हो जाता है, ठीक है। जैसे ही आप चलिएगा तो आपका जो शूज, शूज रहेगा, चलिएगा तो वहाँ से भी डस्ट आएगा पूरा, और बहुत ज़्यादा क्या होता है कि शूज़ वगैरह घुस घुस जाएगा उस, उतना बड़ा, मतलब कि उतना डस्ट वहाँ पे जमा रहेगा। यहाँ खुद आप देख रहे हैं कि डस्ट का एक्युमुलेशन कितना, कितना ज़्यादा हो गया है यहाँ, ठीक है। तो फाइन फाइन डस्ट रहेंगे, उसमें आपका शूज़ वगैरह पेनिट्रेट हो जाएगा, गंदा हो जाता है पूरा। तो GRADER को डिप्लॉय मतलब एम्प्लॉय करने से पहले, ठीक है, GRADER को बुलाने से पहले, उसको है ना काम में, काम में लगाने से पहले क्या हम करते हैं कि वाटर टैंकर को बोलेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल कि यहाँ पर तुम पहले पानी दे दो, ठीक है। वो आएगा और जो वाटर, वाटर टैंकर वाला आके पूरा ही स्प्रेइंग कर देगा। स्प्रेइंग कर देगा तो क्या होगा कि डस्ट थोड़ा हेवी हो जाएगा, ठीक है। नहीं तो क्या होगा कि अगर हम वाटर स्प्रेइंग नहीं करवाएंगे, ठीक है, वाटर स्प्रेइंग नहीं करवाएंगे, सिंपली GRADER को बुला, बुलवा दिया, बोल दिया कि हाँ GRADER, GRADER यहाँ पर मार दो, तो क्या वो उसको ब्लेड को जब वो लेके जाएगा तो सिर्फ धुआं धुआं उठेगा, ठीक है, इफिशियंट नहीं रहेगा। तो इसीलिए क्या किया जाता है कि first of all water tanker को बुलवा के पूरा ही स्प्रेइंग करवा दिया जाता है हॉल रोड में, चाहे बेंचेस जहाँ भी GRADER को मरवाना है, उसके बाद वो इफिशियंटली काम वो कर सकता है, ठीक है। तो डस्ट वगैरह क्या होगा, वो उठेगा नहीं और सारा ही डस्ट एक साथ साइड हो जाएगा, ठीक है। तो हिप जैसा बनकर सबको साइड कर देगा और रोड फिर क्लियर हो जाएगा। उसके बाद जब डंपर्स वगैरह चलेगा तो जनरेशन डस्ट का कम से कम होगा, ठीक है। तो मेन जो पर्पज है आप लोग इसका समझ गए, इसका, इसका काम क्या है कि जो भी डस्ट वगैरह जनरेट होती है या फिर जो भी गिर जाता है हॉल रोड में, कभी मान लीजिए कि <clears throat> हॉल रोड में क्या हो रहा है कि डंपर्स वगैरह जा रहे हैं, ठीक है, डंपर्स वगैरह जा रहा है, उसका जो बॉडी है तो उस, उसका, उसका जो बॉडी रहेगा, बॉडी से क्या हो रहा है कि मटेरियल्स गिर जा रहा है, ठीक है, लोडेड, लोडेड मटेरियल्स यहाँ से गिर जा रहा है। तो लोडेड मटेरियल गिर गया यहाँ पे, तो ये रास्ता को ब्लॉक करेगा, ठीक है। तो <clears throat> DOZER भी काम, आ, काम में आता है, लेकिन ये इसके पास क्या है कि टायर्स है, ठीक है, इसके पास जो हमारा GRADER है इसके पास क्या है कि टायर है, ये तुरंत आएगा एफिशिएंटली और अपने ब्लेड से हटा देगा उसको, ठीक है। तो जितना भी ब्लॉकेज, ब्लॉक कर सकता था वहां पर फ्रेगमेंट जो कि, जो कि गिर गया है बाय the dumpers, ठीक है, जब वो कैरी करके जा रहा था वो भी को, तो वो उसको आराम से ये हटा सकता है एफिशिएंटली फास्टली, ठीक है। नेक्स्ट ये फेस में भी अच्छी तरीके से आ, काम आ सकता है, ठीक है। DOZER तो फेस में रहता ही है, लेकिन अगर हम चाहें तो इसका भी यूज़ अच्छी तरीके से ले सकते हैं फेस में, ठीक है। फेस को स्मूथ बनाने में भी ये अच्छा खासा किरदार अदा कर सकता है, ठीक है। तो ये मल्टी मल्टीपर्पज मशीन मशीन हो जाती है, ठीक है। इससे हम क्या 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 हम कर सकते हैं इससे, ठीक है। हॉल रोड का क्लीनेंस करवा सकते हैं, ठीक है। हॉल रोड क्लीन क्लीन रखने में काम आएगा, मेंटेन कर मतलब कर सकता है अच्छी तरीके से। नेक्स्ट बेंच वगैरह में कुछ प्रॉब्लम हो गया या फिर <clears throat> मडी वगैरह आ गया, पानी वगैरह आ गया, कदीला हो गया, चलने में उससे वहाँ पर डंपर को चलने में परेशानी हो रही है, स्लिपेज हो रहा है, रोलिंग हो रहा है चक्का उसका, ठीक है। तो उसमें ये ये, ये क्लियर कर देगा और फास्टली फास्ट करेगा, ठीक है, विथ इफिशियंसी, ठीक है। DOZER वहाँ पर क्या करेगा कि स्लो स्लो काम करेगा because that is a crawler mounted machine and इसका इफिशियंसी ज़्यादा क्यों क्यों हो जाता है, क्योंकि ये टायर टायर माउंटेड मशीन है, ठीक है। अलग बात है कि DOZER का किरदार अलग है, वो अच्छी तरीके से काम कर सकता है, हैवी बल्कि मटेरियल को हटाना है, साइड करना है, ठीक है, पुश करना है, तो उसमें उसका काम अलग है, ठीक है। तो ये लाइट वर्क्स के लिए अच्छा है, इफिशियंट है, ठीक है, कम डीजल कंजप्शन है, ठीक है। तो हॉल रोड का क्लियर मतलब कि साफ सफाई कर सकता है उसका अच्छी तरीके से, कुछ ब्लॉकेज अगर मटेरियल गिर गया है डंपर से तो उसको भी क्लियर करवा सकता है, ठीक है। तो इसमें इसका काम हो गया रोड का लेवलिंग वगैरह करना है, ठीक है। तो अपने ये ब्लेड से कटिंग कर सकता है, छोटा मोटा कटिंग है वो सब ये आराम से कर सकता है, ठीक है। तो ये अच्छी अच्छी मशीन है और माइंस में इसका बिना काम करना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन क्रिएट कर सकता है, ठीक है। और हैम्पर हैम्पर भी हैम्पर भी कर सकता है प्रोडक्शन को, ठीक है, टाइम का लॉस ज़्यादा होगा, ठीक है। तो सारी ही चीज़ें इसके बारे में और हम देखेंगे, ठीक है, और हम देखेंगे। चलिए हम थोड़ा और हम देखते हैं इसके बारे में और, ठीक है। मेन जो इसका पर्पज़ आप देख ही रहे हैं ब्लेड से, ये सिंपली जो लूज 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 मटेरियल था उसको साइड करा ताकि वो डस्ट की तरह डस्ट वो ज़्यादा ज़्यादा डस्ट क्रिएट ना हो सके वहाँ पे, ठीक है। क्लीन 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 रखने में काम आता है। इसका आप देख रहे हैं कि एक टायर यहाँ है, एक टायर है यहाँ पे, ठीक है। दो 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 टायर काफ़ी दूर में, ठीक है। आप देख रहे हैं डिस्टेंस काफ़ी है इन दोनों के बीच में, जो यहाँ पर <clears throat> ये ये दो दो इस साइड में दो साइड में, चार टायर एक साथ है और ये दो टायर बहुत ही ज़्यादा अलग है, ठीक है। रीज़न इसका क्या है कि इसका जो बीच में जो इसका इसका जो ब्लेड जो माउंटेड होता है, ठीक है, वो काफ़ी स्पेस ले लेता है यहाँ पर, ठीक है। राउंड सा रहता है, ठीक है, सर्कल सर्कल जैसा रहेगा, उसमें उसमें क्या है कि ब्लेड ब्लेड लगा रहेगा ऐसे करके, और ये साठ डिग्री तक मूव मूव कर सकता है, ठीक है। साठ डिग्री मूव करता है तो उसको अच्छा खासा स्पेसिंग चाहिए ताकि वो पिछले वाले टायर से टकराए नहीं, ठीक है। तो इसको स्पेसिंग दिया जाता है यहाँ पे, इसीलिए क्या होता है कि दो जो टायर होते हैं वो काफी दूर में होते हैं with respect to the rear ones, ठीक है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन ही आ जाता है, तीन क्वेश्चन है, इसका हम वीडियो भी देखेंगे, ठीक है, हम इसका वीडियो भी देखेंगे। और बताने लायक इसमें और कुछ रह नहीं जाता है। यहाँ हम लेबलिंग डायग्राम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो न्यूमेटिक टायर्स होते हैं इसमें, ठीक है, न्यूमेटिक टायर्स, न्यूमेटिक ऐसा वर्ड बोल के आता है यहाँ पे। न्यूमेटिक मतलब क्या, कुछ नहीं, सिर्फ हवा, हवा जिसमें, जिसमें भरा रहता है वो न्यूमेटिक हो गया। आपके बाइक के टायर्स है उसमें भी हवा भरा हुआ रहता है तो वो भी न्यूमेटिक टायर्स है, ठीक है। तो सिक्स न्यूमेटिक टायर्स आते हैं इसमें, ठीक है। कितने, कितने टायर्स हो गए इसमें, सिक्स न्यूमेटिक टायर्स हो गए। और क्या होता है इसमें, और यहाँ पे देखिए एग्जॉस्ट दिख रहा है, ठीक है। यहाँ भी ये भी आपका फोर स्ट्रोक डीजल इंजन होगा, ठीक है, फोर स्ट्रोक डीजल इंजन होगा, ठीक है। इसमें सारे ही जो टायर होते हैं, ऑल व्हील ड्राइव का कंसेप्ट आप जानते हैं, ठीक है, A W D all wheel drive, ठीक है, सब में ही पावर रहेगा सारे ही व्हील में, all wheel drive, all wheel drive, ठीक है, सारे ही इस, इसका जो टायर्स रहेगा सब में ही पावर है, ठीक है। तो A W D, A W D वाला फीचर है इसमें सारे ही टायर्स में, ठीक है, और ऑल व्हील ड्राइव है। और क्या दिख रहा है इसमें, इसमें आपको दिख रहा है यहाँ, ठीक है, ये हाइड्रोलिक, हाइड्रोलिक्स है यहाँ पे, ठीक है। ये हाइड्रोलिक्स जब वर्क करेंगे तो क्या होगा, ब्लेड नीचे की तरफ आएगा, ठीक है। ऐसे जब ये चलता हुआ रहेगा तो ब्लेड ऊपर में रहेगा, ठीक है। जब ये चलता हुआ रहेगा तो ब्लेड ऊपर की तरफ, जब ये काम, काम करता हुआ रहेगा तो ब्लेड को लोअर डाउन कर देगा, ठीक है। इस, ये दोनों हाइड्रोलिक है इसकी मदद से, ठीक है। तो सारी चीज़ें इसके बारे में आप जान गए। स्टीयरिंग है, लिफ्टिंग सिलेंडर्स देख लिया आपने, व्हील्स के बारे में सब कुछ ही देख लिया, ऑल व्हील ड्राइव है, फोर स्ट्रोक डीजल इंजन है, ठीक है। तो सारी चीज़ें आपने इसके बारे में देख ली। अब हम थोड़ा सा क्वेश्चंस कर लेते हैं, ठीक है, ताकि आपको क्लैरिटी थोड़ी सी और आ जाए, ठीक है, और जो कॉन्सेप्ट हम जो बोल रहे हैं या फिर याद नहीं आ रही वो हम देख लेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन इसमें है, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है इसका <clears throat> कि the function of a grader is, function of a grader is, grader का काम क्या है, बुलडोजिंग, ठीक है, बुलडोजिंग कर सकता है, <clears throat> ठीक है। सिंपली डोजिंग रहता तो और अच्छा था, ठीक है, bulldozing heavy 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 dozing हो जाता, तो डोजिंग का काम तो करता है ये, पुशिंग तो कर ही सकता है, पुश करके ही साइड करता है जितने भी मटेरियल्स होते हैं। नेक्स्ट लेवलिंग, लेवलिंग का काम कर सकता है, ठीक है। थोड़ा सा भी अनड्यूलेटिंग इस तरह का है, तो अनड्यूलेटिंग होने से क्या होता है कि कहीं भी अगर मान लीजिए कि बेंच पर पाथ हमारा अनड्यूलेटिंग है, ठीक है, ऐसे करके अनड्यूलेटिंग पाथ जब, जब रहता है तो जो डंप, जो है ना डंपर्स आता है, वो क्या है कि जैसे ही डंपर्स आएगा यहाँ पे, ठीक है, इसका व्हील्स है ये आएगा, तो जैसे ही ये, ये, ये वहाँ पे क्या बोलता है गड्ढा में जब आएगा तो उसका जो पत्ती होता है, ठीक है, ब्लेड होता है, जो डंपर्स का ब्लेड होता है वो ब्रेक कर जाता है, टूट जाता है, ठीक है। तो ये ब्रेक डाउन हो जाएगा, ठीक है, ब्रेक डाउन हो जाएगा। मान लीजिए कि दो, चार डंपर आपको मिला है, दो डंपर ब्रेक डाउन ही हो गया इस तरह में, तो फिर डंपर की क्राइसिस हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, बीडी मतलब ब्रेक डाउन, ठीक है, और डंपर की क्राइसिस हो जाएगी। नेक्स्ट क्या हो सकता है, नेक्स्ट ये होगा कि आपका प्रोडक्शन हैम्पर हो जाएगा, क्योंकि आपके पास डंपर नहीं है, तो आप दो डंपर के साथ तो मशीन को रन नहीं करवाएँगे, ठीक है, दो डंपर के साथ तो मशीन को रन नहीं करवाएँगे क्योंकि इतना हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं डीजल कंजप्शन उसका। हैम्पर मतलब प्रोडक्शन भी हैम्पर हो रहा है प्लस डीजल भी कंजप्शन हो रहा है, तो फायदा क्या हुआ। इसीलिए जो हमारा एलोकेशन होता है डंपर्स का with respect to the machinery that is the shovel, the excavator machine, ठीक है, उसके अनुसार रखते हैं ताकि हमारा लॉस कम से कम हो, टाइम कम से कम आइडल जाए वहाँ पे, ठीक है, इन सब का ध्यान रखते हुए हम वहाँ पे डंपर्स का एलोकेशन करते हैं टू ए पार्टिकुलर एक्सकावेटर मशीन, ठीक है। तो इन सबको हम ध्यान में रखते हुए करेंगे ताकि हम प्रॉफिटेबली काम हम कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आपने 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 पढ़ा भी होगा कि 10 मिनट अगर ड्रैग लाइन अगर रुकता है तो हमारा दस हज़ार का लॉस होता है, ठीक है। विथ रिस्पेक्ट टू सारी ही मशीनरीज होती है और हेवी कॉस्टली मशीनरीज होती है, सब में अच्छा खासा डीजल का कंजप्शन होता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि हम आ, हमारे पास चार डंपर एलोकेट की गई है सोवेल को तो उसको हम दो डंपर ही दे दिए क्योंकि दो हमारे बीडी हो गई है, ब्रेकडाउन हो गया तो वो चला गया कैंप में चला गया या फिर वर्कशॉप में चला गया बनने के लिए, तो ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है कि दो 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 डंपर के साथ उसे हम रन नहीं करेंगे, ठीक है, फुल लॉस होगा। तो इन सब का ध्यान हम रखते हैं ताकि हमारा ब्रेकडाउन कम से कम हो। और जैसा कि आप जानते हैं haul road is the life line, ठीक है, life line of open cast mine, तो हमें अच्छी तरीके से उसे रखना है। इसीलिए जो हमारा SCRAPPER है, SCRAPPER बोल रहा हूँ, मोटर मोटर GRADER जो हमारा GRADER है वो अच्छी तरीके से ये सब काम भी और छोटे मोटे अंडुलेशन वाले काम भी कर सकता है, ठीक है। तो लेवलिंग कर सकता है, रोड मेकिंग भी कर सकता है, ठीक है। All the above are correct regarding this question, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा देख लेते हैं क्या है। How many pneumatic tyres motor grader है। आपने देखा है कि इसके पास छह टायर्स हैं, ठीक है, इसके पास छह टायर्स हैं। न्यूमेटिक का मतलब हवा भरा हुआ, ठीक है, न्यूमेटिक का मतलब क्या हुआ, सिर्फ हवा भरा हुआ उसमें, नथिंग एल्स, ठीक है। तो छह इसमें टायर्स हैं, दो दो आगे की तरफ है बिल्कुल आगे, और चार एक साथ पीछे की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि मोटर GRADER, ठीक है, मोटर GRADER लिख के छोड़ दिया, क्या बोल रहा है, मोटर GRADER ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए क्या है, used for cleaning of spillage road rocks और ore slash coal boulders over the haul road, ठीक है, use use for cleaning the spillage rocks. जैसा कि आपको बताया कि, कि डंपर्स वगैरह जा रहा है तो उससे मटेरियल फॉल कर गई, फॉल कर गई है हॉल रोड में, ठीक है, हॉल रोड या फिर बेंच पर ही कर गई है फॉल, तो वो ब्लॉक करेगा रास्ता को, ठीक है, तो उसको क्लीन करने में काम आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, use for grading the open cast roadways, ठीक है, ग्रेडिंग करेगा, उसको ग्रेडियंट मेंटेन करेगा, ठीक है। It is a tyre mounted machine, सही बात है, ऑल the above are correct, ठीक है। तो इसके बारे में यहाँ तीन मशीनरीज, तीन क्वेश्चंस थे, तीनों ही हमने डील कर लिया, सारा क्वेश्चन हमने देख लिया। अब बात आती है वीडियोस की, अब हम वीडियो भी देख लेते हैं ताकि हमें थोड़ा सा अंदाजा लग जाए कि ये मशीनरी माइंस में किस तरीके से काम करती है, ठीक है। चलिए फिर वीडियो की तरफ चलते हैं। तो हम वीडियो वीडियो में आ गए हैं और वीडियो को हम देखते हैं, ठीक है। अच्छी अच्छी तरीके से ऑब्जर्व कीजिएगा कि GRADER यहाँ काम क्या कर रहा है, ठीक है। चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
आपने वीडियो में देखा कि GRADER क्या कर रहा है, यहाँ पर मैक्सिमम समय आपको दिखा कि ये पुश कर रहा है मटेरियल को, लूज मटेरियल को पुश करके साइड में हिप में हिप लगा दे रहा है, ठीक है। तो जनरली इसका काम ही यही है, ठीक है। तो आपने अच्छी तरीके से वीडियोस भी देख ली और अच्छी तरीके से आप सब कुछ ही देख चुके हैं GRADER में, कुछ ऐसा अब रह नहीं गया इसमें, इसमें ऐसा कुछ। और सारे फीचर्स तो हमने टायर माउंटेड मशीन के रिगार्डिंग सारी देख ही लिया, तो उससे मैचअप मैचअप कर सकते हैं कि फोर स्ट्रोक डीजल इंजन है और ऑल व्हील ड्राइव का कंसेप्ट आप जानते हैं, डिफरेंशियल के रिगार्डिंग जो कुछ भी था हमने उसके बारे में डिस्कस किया और इसके <clears throat> ब्लेड के बारे में भी देखा जो कि लिफ्टिंग लिफ्टिंग ब्लेड जब ये लिफ्ट जब ये काम काम जब करता है तो उसको नीचे की तरफ कर देता है और जब काम नहीं होता तो उसे ऊपर की तरफ उठा लेता है, ठीक है। छः न्यूमेटिक टायर्स होते हैं इसमें, ठीक है। और सारी चीज़ें इसके इसमें हमने हमने अच्छी तरीके से देख ली। और आप आप इसमें देख रहे हो कि यहाँ पर पीछे में RIPPER लगा हुआ है, ठीक है। ये देखिए RIPPER लगा हुआ पीछे में, तो ये अटैचमेंट्स होती है, ठीक है। सब में नहीं होती है, किसी किसी में लगा दिया तो सही है, नहीं लगाया तो भी सही है, ठीक है। ये ये ये, ये क्या होता है कि जनरली DOZER के पीछे लगी होती है, ठीक है। तो ये इस, इसको अगर हम SCRAPPER के पीछे यूज़ अगर कर रहे होते हैं या फिर तो हम क्या करते हैं DOZER का यूज़ हम करते हैं। लेकिन इसमें क्या है कि आगे में ब्लेड तो लगा हुआ है ही, तो पीछे में RIPPER को लगा दिया, ठीक है, ताकि कहीं भी अगर डंप यार्ड में ही उसका अगर सॉइल को रिमूव वगैरह करना है, पुश करना है, हटाना है, तो RIPPER काम में आ जाता है। तो अकॉर्डिंगली हम इसमें अटैचमेंट होता है तो इसमें पीछे की तरफ हम RIPPER को यूज़ करके as as a ripping machine भी इसे यूज़ हम कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो के साथ आज का LECTURE भी खत्म होता है और फिर नेक्स्ट जो हमारी LECTURE होगी फिर उसकी तरफ हम प्रोसीड करेंगे, ठीक है। तो आज हम इस इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, ठीक है। Thank you.